साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो साथियों, आज का सेशन स्टार्ट हो चुका है। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और वीडियो को अपने मित्रों तक शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है। इसी प्रकार से दोस्तों रात्रि नौ बजे अपना ये सेशन होता है और साथियों यहाँ पर आज हम पढ़ने वाले हैं प्रगतिवाद के बारे में, ठीक है। प्रगतिवाद को पढ़ेंगे। सभी लोग दोस्तों ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लें, सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप आपको ज़रूर डाउनलोड करना है। सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप अगर आप डाउनलोड कर लेते हो दोस्तों तो आपको यहाँ पर बढ़िया कोर्स लॉन्च किया गया है हिंदी साहित्य का। हिंदी साहित्य का कोर्स दोस्तों मात्र 30 तारीख तक आपको मिलने वाला है ग्यारह सौ रुपए में, ठीक है। तो इस 1100 के कोर्स में दोस्तों आप एडमिशन ले सकते हो। ये ऑफर सीमित समय के लिए है, है ना। चाहे टीजीटी पीजीटी वाले हो, पंजाब मास्टर कैडर वाले या फिर दोस्तों यूकेएलटी, जो भी हमारे साथी हिंदी साहित्य वाले हैं वो आज ही दोस्तों इस कोर्स में, हिंदी साहित्य के संपूर्ण कोर्स में, जहां पर आपको विस्तृत अध्ययन, जहां पर आपको ट्रिकी वीडियो, जहां पर आपको टॉपिक वाइज टेस्ट भी मिलेंगे और बहुत सारी चीजें यहां पर मिलने वाली हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जरूर ऐप डाउनलोड करें और आज हम स्टार्ट करेंगे प्रगतिवाद को। प्रगतिवाद को यहां पर पढ़ने वाले हैं। प्रगतिवाद का आधार आपको बताना है, प्रगतिवाद का आधार क्या है। जल्दी से कमेंट में आप लिख दीजिए प्रगतिवाद का आधार क्या है। फटाक से कमेंट में आपको बताना है क्या माना जाता है प्रगतिवाद का आधार। लिखिए जल्दी से। चार विकल्प आपके सामने होंगे दोस्तों। पहला विकल्प होगा रहस्यवाद, दूसरा हालावाद, तीसरा होगा दोस्तों प्रकृतिवाद, है ना, और चौथा होगा द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। प्रगतिवाद का आधार आपको बताना है। कमेंट में आपका उत्तर जल्दी से आ जाना चाहिए। क्या हो जाएगा स्तुति जी बताइए क्या है आंसर। गुरुचरण जी, ज्योति जी, प्रगतिवाद का आधार, आधार क्या होता है? और प्रगतिवाद का जो आधार होता है वो होता है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद यानी कि आपका जो आशा जी बिल्कुल सही आंसर जो है वो डी नंबर। अमित जी, है ना, प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, ये उत्तर आपको बताना है और आपको राइट आंसर दोस्तों बताइए। प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, इसका उत्तर आपको चयन करना। आपको इतनी चीज तो पता है दोस्तों कि जो प्रगतिवाद है ये द्वंद्वात्मक भौतिकवाद पर आधारित है। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद प्रगतिवाद का आधार है, ये तो सभी लोगों को पता है, है ना। और प्रगतिवाद एक राजनैतिक एवं सामाजिक शब्द है। मार्क्सवादी विचारधारा का साहित्य में प्रगतिवाद के रूप में उदय हुआ, यानी कि जो राजनीति के क्षेत्र में दोस्तों मार्क्सवाद है वही साहित्य के क्षेत्र में क्या है, प्रगतिवाद है। प्रगतिवाद, इतनी चीजें तो सभी लोग जानते हैं, है ना। अब दोस्तों आगे के क्वेश्चनों की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न हम यहां पर देखेंगे, है ना। जल्दी से बताओ, आपको चयन करना है कि प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं। कमेंट में आपको लिखना है और क्वेश्चन ये बताना है दोस्तों कि किस रचना के द्वारा दोस्तों छायावाद का अंत हुआ? किस रचना में दोस्तों छायावाद के अंत की घोषणा की गई और ये घोषणा किसने की? कमेंट में बताइए सभी लोग, किसने की ये घोषणा? छायावाद के अंत की घोषणा किसने की थी और वो रचना कौन सी थी जिसके माध्यम से ये घोषणा की गई थी? और आपको पता है, बोले सर एक युगांत रचना है। कौन सी है? युगांत। युगांत रचना है। युगांत रचना दोस्तों ये किसकी मानी जाती है? पंत की मानी जाती है। ठीक है, युगांत। युगांत के माध्यम से पंत ने क्या किया? छायावाद के अंत की घोषणा की। और दोस्तों जब छायावाद का अंत हो जाता है तो यहीं से प्रगतिवाद प्रारंभ हो जाता है। इसलिए दोस्तों आपको पता है कि पंत को प्रगतिवाद का प्रवर्तक माना जाता है। पंत को प्रगतिवाद का प्रवर्तक माना जाता है, ये भी आपको पता होगा। ठीक है, अब दोस्तों राममूरत जी छायावाद और उत्तर छायावाद के बीच कुछ वैसा ही संबंध देखता है जैसा मध्यकाल में भक्तिकाल और रीति काव्य के बीच था। पंक्तियों के लेखक कौन है? पंक्तियों को लेखक आपको बताना है और यहाँ पर आपका जो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी, है ना। सी नंबर आपका बिल्कुल सही है। राम स्वरूप चतुर्वेदी ने कहा कि छायावाद और उत्तर छायावाद के बीच वैसा ही संबंध दिखता है जैसा मध्यकाल और मध्यकाल में भक्ति काल और रीति काव्य के बीच था। ठीक है, एक किसने कहा, एक कथन किसका है? एक कथन है राम स्वरूप चतुर्वेदी का। राम स्वरूप चतुर्वेदी को याद रख लेंगे। उपर्युक्त पंक्तियों के जो लेखक हैं दोस्तों वो डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी हैं, इनको याद रख लेना, है ना। हिंदी साहित्य एवं संवेदना का विकास, ये दोस्तों ये ग्रंथ लिखा था, किसने लिखा था? हिंदी साहित्य एवं संवेदना के संवेदना का विकास ग्रंथ के लेखक कौन माने जाते हैं? कौन माने जाते हैं हिंदी साहित्य एवं संवेदना का विकास ग्रंथ के लेखक? तो आपका उत्तर हो जाएगा डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी। डॉक्टर राम स्वरूप चतुर्वेदी माने जाते हैं हिंदी साहित्य एवं संवेदना के विकास के लेखक। ठीक है, इसको याद रख लेंगे। अब अगला क्वेश्चन है, जमुन जल तुम काव्य के रचनाकार कौन माने जाते हैं? जमुन जल तुम काव्य के रचनाकार कौन है? भवानी प्रसाद मिश्र, धूमिल है, शिवमंगल से सुमन है, या फिर केदारनाथ अग्रवाल है? कमेंट में आपको लिखना है। यस, दूध जल्दी से आपको बताना है, जमुन जल तुम काव्य के रचनाकार कौन है? उत्तर चला जाता है केदारनाथ अग्रवाल, यानी कि आपका जो डी नंबर है वो बिल्कुल सही है, है ना। जमुन जल तुम काव्य के रचनाकार हैं केदारनाथ अग्रवाल। और दोस्तों जमुन जल तुम काव्य के रचनाकार केदारनाथ अग्रवाल हैं। और केदारनाथ अग्रवाल अपनी काव्य यात्रा के आरंभिक दौर में बालेंदु उपनाम से रचनाएं करते थे। अब यहां से क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा कि बालेंदु उपनाम से कौन रचना करता था या बालेंदु उपनाम किसका है, तो आप क्या बताओगे? केदारनाथ अग्रवाल का। बालेंदु उपनाम किसका है? किसका है? किसका है? उत्तर है दोस्तों बालेंदु। बालेंदु याद रखना, ठीक है। इनका दोस्तों बालेंदु उपनाम था केदारनाथ अग्रवाल का, इसको याद रखेंगे। युग की गंगा, नींद के बादल, फूल नहीं रंग बोलते हैं, इनको अपन को याद रख लेना है। फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग का आईना, ये मेरी तुम, मार प्यार के थापे, कहें केदार खरी खरी इत्यादि। ये जो रचनाएं हैं, ये रचनाएं किसकी हैं? ये रचनाएं हैं केदारनाथ अग्रवाल की, है ना। इनको याद रखेंगे। जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह तू लिख, और उसके बाद भी हमसे बड़ा तू लिख, ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति किसकी है? कमेंट में बता दीजिए जल्दी से, ये पंक्ति किसकी है? फटाफट से सभी लोग आंसर बताएंगे और सही उत्तर क्या हो जाएगा जल्दी से चयन करें कि जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह, उस तरह तू लिख और हमसे बड़ा तू लिख। ये जो पंक्ति है, जिस तरह हम बोलते हैं उस तरह तू लिख और उसके बाद भी हमसे बड़ा तू लिख, ये पंक्ति है भवानी प्रसाद मिश्र की। किसकी है? भवानी प्रसाद मिश्र की। उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर डी की तरफ। डी नंबर अपना जो उत्तर है वो बिल्कुल सही हो जाता है। उपर्युक्त पंक्तियों के रचनाकार कौन है? भवानी प्रसाद मिश्र हैं। भवानी प्रसाद मिश्र को सहजता का कवि कहा जाता है। इनके द्वारा रचित काव्य संग्रह है गीत फरोस, चकित है दुख, गांधी पंचशती, है ना, बुनी हुई रस्सी, खुशबू के शिलालेख, परिवर्तन जिए, त्रिकाल संध्या, इनकी रचनाएं मानी जाती हैं दोस्तों। इन्हें सहजता का कवि कहा जाता है। किसे कहा जाता है सहजता का कवि? भवानी प्रसाद मिश्र को, है ना। <clears throat> अगला क्वेश्चन है आपका, अगला है दोस्तों, इनमें से आपको चयन करना है कि इनमें से किस कवि को एक भारतीय आत्मा के उपनाम से जाना जाता है। किस कवि को एक भारतीय उपनाम के नाम से जाना जाता है, ये अपन को चयन करना है। तो बताइए प्रश्न क्रमांक पांच का, किस कवि को एक भारतीय आत्मा के उपनाम से जाना जाता है? माखनलाल चतुर्वेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन, मैथिली शरण गुप्त या फिर श्रीधर पाठक। किस कवि को एक भारतीय आत्मा उपनाम से जाना जाता है? तो बोले सर अगर भारतीय आत्मा उपनाम की बात करोगे तो वो जाना जाता है माखनलाल चतुर्वेदी को। एक भारतीय आत्मा, है ना, माखनलाल चतुर्वेदी को जाना जाता है दोस्तों। और एक नंबर आपका बिल्कुल सही है। माखनलाल चतुर्वेदी को एक भारतीय दोस्तों आत्मा के नाम से जाना जाता है। इनकी प्रसिद्ध कविता है कैदी और कोकिला। कैदी और कोकिला, है ना, पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा, जबकि मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि के नाम से जाना जाता है। तो एक भारतीय आत्मा आपको याद रखना है है ना, और कैदी और कोकिला, पुष्प की अभिलाषा, ये माखनलाल चतुर्वेदी की श्रेष्ठ रचनाओं में इन्हें गिना जाता है। अब अगला क्वेश्चन आपको बताना है, स्तुति जी बताइए, अगला क्वेश्चन बताना है कि हिम किरीटनी के रचयिता कौन है। हिम किरीटनी के रचनाकार आपको चयन करना है, तब आपका राइट आंसर अंश यादव जी। हिम किरीटनी के रचयिता कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी, भवानी प्रसाद मिश्र, मैथिली शरण गुप्त या फिर रणेंद्र शर्मा, नरेंद्र शर्मा बताइए। हिम किरीटनी के रचनाकार मैंने आपको कई बार बताया कि हिम किरीटनी और हिम तरंगणी, ये दो रचनाएँ बहुत ही प्रसिद्ध हैं दोस्तों। हिम तरंगणी के लिए ये माखनलाल चतुर्वेदी की रचना हिम तरंगणी। हिम तरंगणी की क्या क्या मिला था हिम तरंगणी के लिए? हिम तरंगणी के लिए मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार। सबसे पहले सबसे पहले हिंदी में साहित्य अकादमी पुरस्कार जो मिला था वो मिला था दोस्तों किसे? हिम तरंगणी रचना के लिए। और हिम तरंगणी रचना के रचनाकार कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी। ठीक है, अब दोस्तों हिम किरीटनी की बात आती है तो हिम किरीटनी की रचयिता भी कौन माने जाते हैं? माखनलाल चतुर्वेदी। चतुर्वेदी यानी कि आपका उत्तर चला जाता है एक की तरफ। हिम किरीटनी के रचनाकार राष्ट्रीय काव्यधारा के प्रमुख कवि माखनलाल चतुर्वेदी हैं। अन्य नाम इसके असंगत हो जाएँगे। ठीक है, अगले वीडियो को, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। रामधारी सिंह दिनकर के बारे में आपको बताना है कि रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति कौन सी है? लोकायतन, कुरुक्षेत्र, आर्यावर्त या फिर उन्मुक्त। रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति कौन सी है? चार विकल्प है रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति आपको बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा? रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति। रामधारी सिंह दिनकर के बारे में अपन पढ़ते हैं कि सर इनकी एक कृति बहुत ही प्रसिद्ध मानी जाती है, वो प्रसिद्ध कृति कौन सी है? तो वो प्रसिद्ध कृति इनकी मानी जाती है रामधारी सिंह दिनकर की उर्वशी, है ना। उर्वशी मानी जाती है दोस्तों। 1961 की ये रचना है और 1961 की इस रचना के लिए 1972 में कौन सा पुरस्कार मिल जाता है? इसे मिल जाता है दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार 1972 में। रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति कौन सी है? तो उत्तर चला जाता है कुरुक्षेत्र, है ना। कुरुक्षेत्र, परशुराम की यात्रा, उर्वशी, है ना, रश्मि रथी, ये रचनाएँ मानी जाती हैं दिनकर जी की। तो उत्तर कहाँ चला जाता है? विकल्प नंबर बी की तरफ। कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति है। रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा के कवि है। इनको समय सूर अथवा अधेर का कवि कहा जाता है। दिनकर को उर्वशी महाकाव्य के लिए उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया, है ना। और इनके द्वारा रचित प्रमुख कृतियाँ इस प्रकार से दोस्तों रेणुका, रेणुका, होंकार, रसबंती, द्वंद्व गीत, रश्मि रथी, दिल्ली और नीम के पत्ते, ये रचनाएँ मानी जाती हैं, जबकि लोकायतन पंत जी का महाकाव्य है है ना? आर्यावर्त मोहनलाल महतो योगी की तथा उन्मुक्त सियाराम शरणगुप्त की रचनाएँ हैं। प्रगतिवाद के संदर्भ में इनमें से एक कथन सही नहीं है। वह कथन कौन सा है? वो कथन आपको चयन करना है। कौन सा कथन प्रगतिवाद के संबंध में सही नहीं है, चयन करिए। ये चार विकल्प हैं, कथन भी आपके पास है, इस कथन का आपको चयन करना है। तो प्रश्न क्रमांक आपका यहाँ पर है और प्रगतिवाद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? प्रगतिवाद जन चेतना के साथ प्रकृति और कल्पना लोक में सौंदर्य खोजता है, या फिर दोस्तों प्रगतिवाद ने पहली, प्रगतिवाद ने पहली बार साहित्यिक चेतना को यथार्थवाद की ओर अग्रसर होने की प्रेरणा दी पहली बार, है ना? या प्रगतिवाद की मूल प्रेरणा मार्क्सवाद से विकसित हुई, ये तो सही है। प्रगतिवाद सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति को नहीं, रचना का उद्देश्य मानता है, को ही रचना का उद्देश्य मानता है, और प्रगतिवाद जनजीवन के साथ प्रकृति और कल्पना लोक में सौंदर्य घोषता है। तो दोस्तों आपको पता है कि प्रगतिवाद में प्रगतिवाद में पहली बार साहित्यिक चेतना को यथार्थवाद की ओर अग्रसर होने की प्रेरणा दी, है ना? तो ये जो आपका उत्तर है वो कौन सा हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा डी नंबर। प्रगतिवाद सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति को ही रचना का उद्देश्य मानता है, ऐसा नहीं है, यानी कि आपका उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर डी की तरफ। डी की तरफ आपका राइट आंसर हो जाता है, डी नंबर आपका सही हो जाता है। प्रगतिवाद जनजीवन के साथ प्रकृति और कल्पना लोक में सौंदर्य खोजता है, यह कथन प्रगतिवाद के संदर्भ में सही नहीं है, है ना? ठीक है, तो इसका उत्तर आपका दोस्तों ए नंबर सही हो जाएगा। प्रगतिवाद जनजीवन के साथ प्रकृति और कल्पना लोक में सौंदर्य खोजता है, यह कथन प्रगतिवाद के संदर्भ में सही नहीं है, यानी कि आपका जो एक नंबर है ए नंबर, ए नंबर सही होगा। इसमें प्रगतिवाद जनजीवन के साथ प्रकृति और कल्पना लोक में सौंदर्य खोजता है, एक नंबर आपका सही होगा, बाकी डी नंबर आपका सही है। डी नंबर प्रगतिवाद सामाजिक यथार्थवाद की अभिव्यक्ति और रचना को उद्देश्य मानता है, ये तो सही है, ये मिसप्रिंट है, यहाँ पर ए नंबर आपका सही हो जाएगा। ठीक है, प्रगतिवाद ने पहली बार साहित्यिक चेतना को यथार्थ की ओर अग्रसर होने की प्रेरणा दी, इसको अच्छे से देख लेना। प्रगतिवाद की मूल प्रेरणा मार्क्सवाद से विकसित हुई, ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, प्रगतिवाद सामाजिक यथार्थ की अभिव्यक्ति को ही रचना का उद्देश्य मानता है, ये भी बिल्कुल सही है। प्रगतिवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1942 ईस्वी में मुक्ति बोध ने अपने एक लेख प्रगतिवाद एक दृष्टि आगामी कल में किया था दोस्तों। तो ये भी आपको याद रख लेना, प्रगतिवाद का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो ये किया था मुक्ति बोध ने, मुक्ति बोध ने किया था। और दोस्तों इसको याद रखेंगे, प्रगतिवाद एक दृष्टि आगामी कल में किया था इन्होंने, इसको याद रखेंगे। हिंदी काव्य मासलवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, तो कौन माने जाते? मासलवाद कई बार पूछा गया।
बताइए, मासलवाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? मासलवाद के प्रवर्तक बताइए कौन माने जाते हैं? हिंदी काव्य में मासलवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं? ये तो अपन ने कई बार पढ़ा है कि सर हालाबाद अगर पूछो तो हरिवंश राय बच्चन, मासलवाद अगर पूछो तो रामेश्वर शुक्ल अंचल, ठीक है। तो इसको आपको याद रख लेना है कि रामेश्वर शुक्ल अंचल, ये नंबर आपका सही है, है ना। मासलवाद के प्रवर्तक, इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे कि हिंदी काव्य में रामेश्वर शुक्ल अंचल मासलवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। ये छायावाद युग के उत्तरार्ध के कवि हैं, है ना। उनकी भाषा में नए विशेषण तथा नए उपमान प्रयुक्त हुए और इनके द्वारा रचित रचनाएं हैं मधुलिका, अपराजिता, किरण बेला, बरसांत के बाद, विराम चिन्ह आदि। वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं, ये प्रसिद्ध काव्य पंक्तियां निम्न में से किस कवि की हैं? कवि का नाम आपको बताना है, विकल्प में मैं आपको दे रहा हूं, वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। यहां पर आपका विकल्प आ जाएगा, इस विकल्प का आंसर आपको बताना है। यहां पर आ जाइए, ये विकल्प है आपके, है ना। तो ये पंक्तियां बताना है, ये पंक्तियां किसकी हैं? तो आप पहले ही समझ गए दोस्तों यहां पर ये जो पंक्तियां हैं वो गया प्रसाद शुक्ल स्नेही की हैं, है ना, द्वारा रचित हैं दोस्तों। ये हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश की प्रति प्रेम नहीं, है ना। तो, जो, तो बताइए अब प्रगतिशील लेखक संघ की संघ किस स्तर की संस्था है? प्रगतिशील लेखक संघ किस स्तर की संस्था मानी जाती है? अंजू जी, कविता जी, प्रश्न क्रमांक 11, राष्ट्रीय स्तर की, अंतरराष्ट्रीय स्तर की, राज्य स्तरीय या फिर हिंदी भाषी प्रांतीय। तो प्रगतिशील लेखक संघ आपको पता है कि दोस्तों ये प्रगतिशील लेखक संघ किस स्तर की संस्था है? तो ये है अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय स्तर की ये संस्था है और बी नंबर आपका सही है, है ना। प्रगतिशील लेखक संघ अंतरराष्ट्रीय स्तर की संस्था है। इसकी स्थापना 1935 में सज्जाद जहीर ने लंदन में की थी, 1935 में। भारत में 1936 ईस्वी में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई थी, है ना, लखनऊ में। और इसका प्रथम अधिवेशन भी कहां पर हुआ था? लखनऊ में, है ना। और दोस्तों इसके प्रथम अध्यक्ष भी कौन थे? तो मुंशी प्रेमचंद। अगर आपसे पूछा जाए कि प्रगतिशील लेखक संघ के जो दोस्तों प्रथम अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो वो थे मुंशी प्रेमचंद। इनको याद रखेंगे। 1936 प्रगतिवाद के जन्म में किसका योगदान है? किसका योगदान है बताइए, किसका योगदान है? छायावादी, रोमानियत एवं पलायनवादी प्रवृत्ति का, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना का, मार्क्सवादी प्रभाव या उपर्युक्त में से सभी। प्रगतिवाद के जन्म में किसका योगदान है? किसका योगदान है दोस्तों प्रगतिवाद के जन्म में? सभी लोग बताएंगे।
और राइट आंसर चला जाता है कि प्रगतिवाद के जन्म में किसका योगदान है, तो प्रयुक्त सभी, छायावाद, रोमानियत एवं पलायनवादी प्रवृत्ति का भी, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना का, है ना, मार्क्सवादी प्रभाव, यानी कि उत्तर आपका डी नंबर बिल्कुल सही है। आधुनिक हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद के जन्म में उपर्युक्त सभी परिस्थितियों का योगदान था। सन 1936 ईस्वी में लखनऊ में सज्जाद जहीर और डॉक्टर मुल्कराज आनंद के प्रयास से प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई। प्रगतिशील लेखक संघ में मार्क्सवादी या साम्यवादी विचारधारा से प्रभावित होकर काव्य रचना करने वाले कवि शामिल थे दोस्तों, मार्क्सवादी या साम्यवादी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपको बताना है, मैं उस जनपद का कवि हूं, काव्य रचना किस कवि की है? मैं उस जनपद का कवि हूं। अब साथियों, जिन भी साथियों ने अभी तक सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया है, वो ऐप को जरूर डाउनलोड करेंगे। ऐप को डाउनलोड करना है आपको, और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो एडमिशन ले सकते हैं। ठीक है, एडमिशन जरूर ले दोस्तों। 30 तारीख तक बढ़िया ऑफर है आपके लिए, मात्र ग्यारह सौ रुपए में। और मैं उस जनपद का कवि हूं, काव्य रचना किस कवि की है, तो किस कवि की है, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा मैं उस जनपद का कवि हूं, यानी कि आपका राइट आंसर हो जाएगा त्रिलोचन। त्रिलोचन यानी सी नंबर। <clears throat> ठीक है, सी आपका सही हो जाएगा। मैं उस जनपद का कवि हूं, काव्य रचना के रचनाकार त्रिलोचन है। धरती मिट्टी की बारात, है ना, मिट्टी की बारात दो लोगों की है दोस्तों, दो कवियों की है। एक तो शिवमंगल सिंह सुमन की भी रचना मिट्टी की बारात है और त्रिलोचन की भी रचना मिट्टी की बारात है। अब कंफ्यूज नहीं होना यहां पर, नहीं तो कहीं पर आपको मिल जाए बोले मिट्टी की बारात के रचनाकार कौन है, तो आपको याद रख लेना कि मिट्टी की बारात त्रिलोचन जी की भी रचना है और दोस्तों शिवमंगल सिंह सुमन की भी रचना है। ठीक है, तो मिट्टी की बारात याद रख लेना। नागार्जुन की प्रमुख रचनाओं में युगधारा, है ना, सतरंगी पंखों वाली, भस्मांकुर, तुमने कहा था, प्यासी पथराई आंखें, केदारनाथ अग्रवाल की रचनाएं हैं। ये अपूर्वा, युग की गंगा, नींद के बादल और आग का आईना, ये केदारनाथ अग्रवाल की हैं, है ना। बाकी नागार्जुन की युगधारा याद करना, सतरंगी पंखे पंखों वाली, भस्मांकुर, तुमने कहा था और प्यासी पथराई आंखें। ठीक है, त्रिलोचन का वास्तविक नाम आपको बताना है, क्वेश्चन कई बार आया है। चौदह का आंसर बताइए, त्रिलोचन का वास्तविक नाम क्या है?
है ना? उत्तर बताना है त्रिलोचन का वास्तविक नाम क्या है? उत्तर है वासुदेव सिंह। वासुदेव सिंह यानी कि आपका एक नंबर जो है, एक नंबर आपका ये वासुदेव सिंह बिल्कुल सही हो जाएगा। त्रिलोचन जी का वास्तविक नाम था सतीश जी, ठीक है। त्रिलोचन का वास्तविक नाम वासुदेव सिंह था, इनका उपनाम त्रिलोचन था। मुक्तिबोध ने त्रिलोचन को अवध का किसान कवि कहा है। ये क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया बनता है यहाँ पर कि त्रिलोचन को अवध का किसान कवि किसने कहा? अवध का किसान कवि कहा मुक्तिबोध ने किसे? त्रिलोचन को। या अवध का किसान कवि किसे कहा जाता है? तो आप लगा देना त्रिलोचन, है ना, जिनका की वास्तविक नाम था वासुदेव। और इनके द्वारा रचित काव्य ग्रंथ धरती, गुलाब और बुलबुल, दिगंत, ताप के ताए हुए दिन, ताप के ताए हुए दिन त्रिलोचन, है ना, शब्द उस जनपद का कवि हूँ, अर्घान, है ना, अर्धान दोस्तों, और तुम्हें सौंपता हूँ, फूल नाम है एक, अनकहनी भी कुछ कहनी है, अनकहनी भी कुछ कहनी है। ये दोस्तों त्रिलोचन की रचनाएँ मानी जाती हैं, जिन्हें कि अवध का कवि कहा जाता है। अमिता जी, अवध का कवि कहा जाता है इन्हें। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पर सुमेलित नहीं है बताना है, तो सुमेलित करिए। मुक्ति मार्ग के रचनाकार कौन है? पिघलते पत्थर, अजय खंडहर और प्रलय सृजन के रचनाकार कौन है? तो बताइए कौन सी सुमेलित नहीं है। और यहाँ पर आपको पता है, बोले सर मुक्ति मार्ग ये तो भारत भूषण अग्रवाल की है, पिघलते पत्थर रांगेय राघव की है, अजय खंडहर, अजय खंडहर ये निराला की नहीं है, है ना। प्रलय सृजन ये शिवमंगल से सुमन की है तो बिल्कुल सही है, लेकिन अजय खंडहर दोस्तों ये रांगेय राघव की रचना मानी जाती है, है ना। मुक्ति मार्ग के रचनाकार कौन है? तो मुक्ति मार्ग आपको पता है कि मुक्ति मार्ग के रचनाकार तो कौन है? भारत भूषण अग्रवाल। पिघलते पत्थर के रचनाकार रांगेय राघव बिल्कुल सही है, अजय खंडहर के रचनाकार रांगेय राघव हैं, और दोस्तों प्रलय सृजन ये शिवमंगल से सुमन की रचना है, ठीक है। इनमें से कौन सी नागार्जुन द्वारा रचित नहीं है? नागार्जुन द्वारा रचित कौन सी रचना है जो नागार्जुन द्वारा रचित नहीं है? पाषाणी, चंदना या फिर ये चार विकल्प हैं, चार में से आप लोग चयन करिए, उत्तर क्या हो जाएगा इसका सही। कौन सी नागार्जुन द्वारा रचित नहीं है बताइए। पाषाणी नहीं है, रविंद्र के प्रति चंदना या फिर कला और बूढ़ा चाँद, कौन सी रचना है जो दोस्तों नागार्जुन की नहीं है, ये आपको बताना है।
और आपका बिल्कुल सही आंसर है, बोले सर कला और बूढ़ा चाँद। कला और बूढ़ा चाँद के रचनाकार पंत जी हैं, सुमित्रानंदन पंत जी, जिन्हें 1960 में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, है ना। नागार्जुन की तो पाषाणी है, रविंद्र के प्रति है, चंदना भी है, लेकिन कला और बूढ़ा चाँद नहीं है, यानी कि उत्तर आपका सी नंबर की तरफ चला जाता है। कला और बूढ़ा चाँद नागार्जुन द्वारा रचित नहीं, बल्कि ये पंत द्वारा रचित है दोस्तों। इस कृति पर 1960 में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, है ना। जबकि बादल को घिरते देखा, पाषाणी, सिंदूर तिलकित भाल, तुम्हारी दंतुरिन मुस्कान, चंदना, पाँच पूत भारत माता के, पाँच पूत भारत माता के, है ना। रविंद्र के प्रति कालिदास, हरिजन गाथा, अकाल और उसके बाद और नागार्जुन द्वारा रचित ये रचनाएँ मानी जाती है। हरिजन गाथा भी दोस्तों नागार्जुन की है, है ना। रविंद्र के प्रति कालिदास ये भी मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, कबीर के उपरांत हर विध्वंसकारी और जन विरोधी शक्ति को सर्वाधिक खुली चुनौती देने वाले साहित्यकार जो थे वो कौन थे? बताइए कौन थे? कबीर के उपरांत हर विध्वंसकारी और जन विरोधी जन विरोधी शक्ति को सर्वाधिक खुली चुनौती देने वाले साहित्यकार हैं तो कौन है? निराला, नागार्जुन, दिनकर या फिर हरिऔध? कबीर के उपरांत आपको बताना है तो कबीर के उपरांत हर विध्वंसकारी और जन विरोधी शक्ति को सर्वाधिक खुली चुनौती देने वाले जो साहित्यकार माने जाते हैं वो माने जाते कौन? नागार्जुन। कौन माने जाते हैं? नागार्जुन। और उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर वी की तरफ। नागार्जुन आपका राइट आंसर है। कबीर के उपरांत हर विध्वंसकारी और जन विरोधी शक्ति को सर्वाधिक खुली चुनौती देने वाले साहित्यकार जो माने जाते हैं वो नागार्जुन। और नागार्जुन का एक क्वेश्चन आता है कि इनका वास्तविक नाम क्या था? तो इनका वास्तविक नाम क्या था दोस्तों? वैद्यनाथ मिश्र। नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? तो उत्तर लगाना है वैद्यनाथ मिश्र। वे शुरुआती दिनों में माली उपनाम, माली उपनाम से रचनाएँ लिखते थे, है ना। और नागार्जुन एक कवि होने के साथ साथ उपन्यासकार और मैथिल के श्रेष्ठ कवियों में जाने जाते हैं। अब ये माली भी आपको याद रख लेना, ये नोट्स कर लेना। नागार्जुन का वास्तविक नाम वैद्यनाथ था। और दोस्तों कभी अगर माली उपनाम इनका पूछ लिया जाए तो इनका एक उपनाम माली भी है और इन्हें नागार्जुन भी कहा जाता है। तो नागार्जुन, माली और वैद्यनाथ मिश्र, है ना, वे शुरुआती दिनों में माली नाम से लिखते थे दोस्तों, ये भी आपको याद रख लेना, ठीक है। कौन? नागार्जुन। अगला क्वेश्चन है आपका, द्वंद्वात्मक भौतिक विकासवाद किस काव्यधारा का आधार है?
नई कविता का, प्रगतिवाद का, समानांतर कविता का, या फिर इनमें से कोई नहीं। हाँ यात्री नाम से भी मैथिली में लिखते थे। बहुत बढ़िया कुरैशी जी, ये यात्री नाम से भी लिखते थे मैथिली में नागार्जुन जी, यात्री नाम से मैथिली में लिखते थे, है ना। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद विकासवाद किस काव्यधारा का आधार है? नई कविता का, प्रगतिवाद का, समांतर कविता, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो द्वंद्वात्मक भौतिकवाद विकासवाद आपसे पूछा गया किस काव्यधारा का आधार है, तो वो काव्यधारा कौन सी है? वो काव्यधारा है प्रगतिवाद, यानी कि आपका प्रगतिवाद बिल्कुल सही है। शोषण का विरोध है ना, प्रगतिवादी काव्य की सबसे बड़ी विशेषता है, शोषण का विरोध किया गया इसमें। इसके अनुसार किसान और मजदूर एक होकर अपने ऊपर होने वाले सामंतों और पूंजीपतियों के अत्याचार का विरोध करेंगे। प्रगतिवादी काव्यधारा में शोषितों की दीनता का चित्रण, शोषक वर्ग के प्रति घृणा, क्रांति की भावना एवं द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, विकासवाद आदि की विशेषताओं के दर्शन इसमें मिलते हैं, है ना। इसको अपन ने याद किया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला जो अपना प्रश्न है साथियों वो इस प्रकार से है, प्रगतिवाद, प्रगतिवाद के अंतर्गत आपको बताना है कौन सा विचार अमान्य है, कौन सा विचार अमान्य है, ये उत्तर आपको बताना है। यथार्थवाद, रूपवाद, समाजवाद या फिर दोस्तों पदार्थवाद। प्रगतिवाद के अंतर्गत कौन सा रूप अमान्य है, कौन सा विचार अमान्य है, ये आपको चयन करना है। सभी लोग लाइक जरूर कर देना। साथियों सेल्फ स्टडी क्लासेस में हिंदी साहित्य के कोर्स को, कोर्स आपको याद रख लेना है, ठीक है, है ना। ये हिंदी साहित्य के कोर्स में दोस्तों आप एडमिशन ले सकते हैं मात्र ग्यारह सौ रुपए में तीस तारीख तक, ठीक है। और प्रगतिवाद के अंतर्गत कौन सा विचार अमान्य है, तो उत्तर चला जाता है रूपवाद। रूपवाद यानी कि बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, रूपवाद। प्रगतिवाद का सैद्धांतिक आधार मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है। राजनीति के क्षेत्र में जो समाजवाद है या साम्यवाद है तथा यथार्थवाद या पदार्थवाद है, साहित्य के क्षेत्र में वही प्रगतिवाद है, है ना। प्रगतिवाद काल में निम्नलिखित वर्ग के जीवन की प्रतिष्ठा हुई। इस युग के कवि जीवन के यथार्थ धरातल पर अवतीर्ण कर समाज के यथार्थ जीवन को देखता है और उसी को अभिव्यक्त करता है। प्रगतिवादी है, है ना। प्रगतिवादी कभी आत्मा परमात्मा की सृष्टि एवं जन्मांतर में विश्वास नहीं करता। वह प्रारंभ से ही अंधविश्वास और रूढ़ियों और परंपराओं का विरोध करता चला आ रहा है। कौन? प्रगतिवाद। अगला क्वेश्चन है, दो राह समय के रथ का दर्दनाद दर्दनाद सुनो, है ना, और सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। ये पंक्ति बताइए किसकी है? सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। बीस का आंसर, बीस का बताओगे? दो राय के समय का उत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर कि दोस्तों सिंहासन खाली को खाली करो की जनता आती है, ये रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर द्वारा उद्धृत जो पंक्तियाँ हैं दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, कई बार एग्ज़ाम में पूछी गई, है ना। दो राह समय के रथ का दर्दनाद सुनो, रामधारी सिंह दिनकर, तुमको पीड़ा में ढूंढा तुमको ढूंढेगी पीड़ा, बहुत बढ़िया, तुमको पीड़ा में ढूंढा तुमको पीड़ा में ढूंढा तुमको ढूंढेगी पीड़ा, महादेवी वर्मा की पंक्ति, है ना। चित्रमय किरणा अधूरी सखी वो मुझसे कहकर जाते, ये मैथिली शरण गुप्त की मानी जाती है, है ना। दिनकर की काव्य रचना नहीं है तो कौन सी नहीं है? ओंकार, कुरुक्षेत्र, उर्वशी या फिर त्रिधारा। दिनकर की काव्य रचना कौन सी नहीं है? प्रश्न क्रमांक 21 का आंसर आपको बताना है। दिनकर की कौन सी नहीं है? तो अपन ने पढ़ा है कि सर ओंकार तो दिनकर की है, कुरुक्षेत्र भी दिनकर की है, उर्वशी के रचनाकार भी दिनकर हैं, लेकिन ये त्रिधारा, त्रिधारा तो ये बोले सर सुभद्रा कुमारी चौहान की है। त्रिधारा किसकी है? सुभद्रा कुमारी चौहान की। ओंकार, रश्मि, कुरुक्षेत्र, है ना, ये दिनकर की मानी जाती हैं। और दोस्तों दिनकर की अन्य रचनाओं में कुरुक्षेत्र, परशुराम की प्रतीक्षा, उर्वशी, रश्मिरथी, नील कुसुम, रेणुका, होंकार आदि ये दिनकर की गद्य रचनाएँ हैं। संस्कृति के चार अध्याय, शुद्ध कविता की खोज, है ना, दिनकर की ये डायरी है। अधेर का कवि किसे कहा जाता है? उत्तर चयन करिए। बढ़िया प्रश्न है, लाइक सभी लोग जरूर कर दें। और साथियों जिन भी साथियों ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया सेल्फ स्टडी क्लासेस का, उस ऐप को जरूर डाउनलोड करें। जिन भी साथियों को कोर्स लेना है अभी तक आप कोर्स ले सकते हैं पंजाब मास्टर कैडर के लिए, UKLT, TGT, PGT, junior super TET exam के लिए, है ना। अधेर का कवि किससे कहा जाता है? अधेर का कवि कहा जाता है दिनकर को, दिनकर को कहा जाता है। और एक नंबर आपका दिनकर बिल्कुल सही हो जाता है। राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के सबसे सशक्त कवि रामधारी सिंह दिनकर को अधेर का कवि कहा जाता है। दिनकर जी का जन्म सिमरिया जिले मुंगेर बिहार में हुआ था। आप बिहार सरकार के अधीन सब रजिस्ट्रार, राज्यसभा के सदस्य, भागलपुर विश्वविद्यालय के उपकुलपति जो तो दोस्तों आप रह चुके हैं, इनके बारे में अपन को याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर हम चर्चा करेंगे कि प्रगतिवाद में किस विचारधारा का उदय माना जाता है। बताइए, सरल क्वेश्चन और बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। प्रगतिवाद में किस विचारधारा का उदय माना जाता है? बिल्कुल, इन्हें अनल का कवि भी कहा जाता है, अधेर का कवि भी कहा जाता है, रामधारी सिंह दिनकर को, है ना, आग और राख का कवि भी कहा जाता है। और प्रगतिवाद में किस विचारधारा का उदय माना जाता है? मार्क्सवाद का, प्रयोगवाद का, छायावाद का या फिर जनवाद?
प्रगतिवाद में किस विचारधारा का उदय माना जाता है? तो अपन ने कई बार पढ़ा है कि सर प्रगतिवाद में मार्क्सवाद मार्क्सवाद का उदय माना जाता है और उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर ए की तरफ़। ये नंबर आपका सही है। प्रगतिवाद में मार्क्सवाद विचारधारा का उदय माना जाता है। यह समाज को शोषक और शोषित वर्ग दो वर्गों में बांटा, बांटता है। हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद सन 1936 ईस्वी से 1943 ईस्वी तक माना जाता है दोस्तों। और 1936 में लखनऊ में मुंशी प्रेमचंद की अध्यक्षता में पहला सम्मेलन नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, रामविलास शर्मा, नामवर सिंह आदि इस वाद के प्रमुख साहित्यकार भी रहे हैं प्रगतिवाद के, है ना। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद का उदय कब से माना जाता है? बताइए। चार विकल्प हैं। हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद का उदय आपको बताना है। तब आपका राइट आंसर क्या होगा? हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद का उदय आपको चयन करना है कि प्रगतिवाद का उदय कब से माना जाता है। और यहाँ पर अपन ने ऊपर ही पढ़ा है कि सर प्रगतिवाद की बात करते हो तो 1936 से लेकर के 1943 का जो काल था वो क्या था? प्रगतिवाद का काल था। और उत्तर आपका बी नंबर बिल्कुल सही है प्रगतिवाद में। ठीक है, हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद का उदय 1936 ईस्वी से माना जा सकता है। और सन 1936 ईस्वी में लखनऊ में प्रेमचंद की अध्यक्षता में प्रगतिशील लेखक संघ का एक सम्मेलन हुआ। इसी सम्मेलन से सम्मेलन से प्रगतिशील साहित्य का प्रारंभ स्वीकार किया गया और धूमिल नागार्जुन त्रिलोचन, केदारनाथ अग्रवाल, मुक्तिबोध, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, रघुवीर सहाय इत्यादि प्रमुख प्रगतिशील लेखक भी माने जाते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि लखनऊ में आयोजित प्रगतिशील लेखक संघ के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? बताइए। लखनऊ में आयोजित प्रगतिशील लेखक संघ के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो कौन थे? बताइए, कमेंट लिखिए इसका। और यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर है कि सर 1936 में जो लखनऊ में प्रथम प्रगतिशील सम्मेलन हुआ था उसके अध्यक्ष थे कौन? प्रेमचंद। कौन थे? प्रेमचंद। सन 1935 ईस्वी में एम फास्टर के सभापतित्व में प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन नामक अंतर्राष्ट्रीय संस्था का प्रथम अधिवेशन पेरिस में हुआ। इसके पश्चात सन 1936 में सज्जाद जहीर और डॉक्टर मुल्कराज आनंद के प्रयत्नों से भारत में मुंशी प्रेमचंद की अध्यक्षता में प्रगतिशील लेखक संघ का प्रथम अधिवेशन भी हुआ। इसको आपको याद रख लेना। ठीक है, अबे सुनबे गुलाब, भूल मत घर पाई खुशबू रंगो आब रंगो आब, ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति आपको बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा? लाइक ज़रूर करिए सभी लोग, लाइक करिए जल्दी से। अबे सुनबे गुलाब, भूल मत कर, भूल मत कर, है ना, भूल मत कर पाई खुशबू रंगो आब, ये पंक्तियाँ ये पंक्तियाँ बताना है, संबंध है।
तो किससे है? प्रगतिवाद से है, प्रयोगवाद से है, या फिर दोस्तों समानांतर कविता से? तो ये भूल मत गर पाई खुशबू रंगो आब, ये प्रगतिवाद से है और उत्तर एक नंबर आपका बिल्कुल सही है, ये नंबर आपका सही है, ठीक है। टीजीटी पीजीटी के लिए दोस्तों जल्द ही 125 प्रश्नों के मॉडल टेस्ट पेपर लॉन्च हो रहे हैं। जिन भी साथियों को दोस्तों मॉडल टेस्ट पेपर में एडमिशन लेना है वो ले सकते हैं, जल्द ही लॉन्च होंगे। 125 में से आप प्रगतिवादी कवि हैं, तो प्रगतिवादी कवि कौन है आपको कमेंट में लिखना है। जल्दी से लिखिए प्रगतिवादी कवि कौन माने जाते हैं? जयशंकर प्रसाद, मुक्तिबोध, केदारनाथ अग्रवाल या फिर हरिवंश राय बच्चन। ये आपके दोस्तों सत्ताईसवां प्रश्न है, कल अपन ने यहां तक पढ़ लिया था। अब आपको चयन करना है, उत्तर आपको बताना है कि कौन प्रगतिवादी कवि हैं। लिखिए सभी लोग, चार विकल्प हमारे सामने मौजूद हैं, चार में से आपको आंसर का चयन करना है, प्रगतिवादी कवि बताना है। और यहां पर आपका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा क्या? केदारनाथ अग्रवाल। केदारनाथ अग्रवाल के दोस्तों इस, इनके बारे में पढ़ा होगा आपने कि केदारनाथ अग्रवाल जो हैं ये प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं। दोस्तों इसके पहले हमने प्रगतिवाद के बारे में पढ़ा कि प्रगतिवाद मार्क्सवाद से प्रभावित माना जाता है, है ना। और प्रगतिवादी दोस्तों आपने आलोचक पढ़े होंगे एक रामविलास शर्मा, है ना। और प्रगतिवाद में दोस्तों अपन ने देखा कि प्रगतिवाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? सुमित्रा नंदन पंत। प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? अगर एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कभी कि प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं तो आपको लगाना सुमित्रा नंदन पंत, ठीक है। और केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिवादी कवि हैं, इनके द्वारा रचित कृतियां युग की गंगा, युग की गंगा, नींद के बादल, फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग का आईना और अपूर्वा, ये सारी की सारी जो रचनाएं हैं दोस्तों ये क्या मानी जाती हैं? ये प्रगतिवादी कवि की रचनाएं मानी जाती हैं, प्रगतिवादी कवि यानी कि केदारनाथ अग्रवाल की, ठीक है। फिर इसके बाद, इसके बाद जो अपना अगला क्वेश्चन होगा वो इस प्रकार से आपको यहां पर बताना है कि प्रगतिवादी, प्रगतिवाद के प्रमुख कवि कौन नहीं है, बताइए। नहीं है बताना है, चार विकल्प है, अब नहीं है चयन करना है आपको 28 का आंसर चयन करिए। प्रगतिवादी कवि कौन नहीं है, चयन करें। प्रश्न क्रमांक 28, नागार्जुन, दिनकर, मुक्तिबोध या फिर अज्ञेय। तो फटाक से देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आता है, कौन सबसे पहले आंसर बताता है।
प्रगतिवादी कवि कौन नहीं है, इसका आंसर आपको बताना है। तो आपने पढ़ा है कि नागार्जुन तो हैं, इनका वास्तविक नाम क्या था? इनका वास्तविक नाम था वैद्यनाथ, नागार्जुन का, है ना। ये तो प्रगतिवादी माने जाते हैं, दिनकर भी हैं, है ना। और कौन नहीं है दोस्तों? अज्ञेय। बोले सर अज्ञेय ये प्रगतिवादी कवि हैं, तब प्रगतिवाद के प्रमुख कवि नहीं है, तो प्रमुख कवि कौन नहीं है? प्रमुख कवि नहीं है सी नंबर, है ना। अज्ञेय प्रमुखतः प्रयोगवादी एवं नई कविता के कवि हैं, ना कि प्रगतिवाद के। नागार्जुन, दिनकर एवं मुक्तिबोध, मुक्तिबोध दोस्तों ये माने जाते हैं अपने काय के, प्रगतिवाद के, ठीक है। उनतीस का आंसर आपको चयन करना है, चयन करिए। उनतीस का आंसर आप चयन करेंगे। पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध कविता किसने लिखी? बढ़िया क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, सभी से आना चाहिए। बताइए तो पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध कविता किसने लिखी? 29 का ये उत्तर आपको चयन करना है। किसने लिखी पुष्प की अभिलाषा? करिए चयन, और यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात पुष्प की अभिलाषा की हुई है तो पुष्प की अभिलाषा नामक प्रसिद्ध जो कविता है, ये कविता कि, किसने लिखी? तो ये लिखी है किसने? माखनलाल चतुर्वेदी ने। माखनलाल चतुर्वेदी यानी कि आपका उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर एक की तरफ। ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। माखनलाल चतुर्वेदी ने ये दोस्तों लिखी है, इसको याद रख लेना। माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा लिखित ये पुष्प की अभिलाषा कविता सभी लोगों को लगभग पता है। हिंदी के आधुनिक काल के द्विवेदी युगीन कवि माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय काव्यधारा के कवि हैं और एक भारतीय आत्मा उपनाम से प्रसिद्ध हैं। अगर कभी आपसे पूछा जाए कि एक भारतीय आत्मा, एक भारतीय आत्मा उपनाम से प्रसिद्ध जो हैं वो कौन है, तो आप क्या लगाओगे? माखनलाल चतुर्वेदी, ठीक है। पुष्प की अभिलाषा वीर रस से पूर्ण राष्ट्रीय कविता लिखी है ना। हिम किरीटनी इनकी रचना है, हिम तरंगणी, माता तथा समर्पण आदि माखनलाल चतुर्वेदी के काव्य संग्रह माने जाते हैं। कुमकुम, रश्मि रेखा, अपलक, क्वासी, हम बिस्पाई जन्म के, विनोबा स्तवन तथा उर्मिला, ये बालकृष्ण शर्मा नवीन की रचनाएं मानी जाती हैं, ठीक है। और आपको पता है मिलन, मिलन, पथिक, मानसी, स्वप्न, कविता कौमुदी आदि ये रामनरेश त्रिपाठी की रचनाएं हैं, ठीक है। गंगा अवतरण, उद्धव शतक, हरिश्चंद्र, है ना, हिंडोला, श्रृंगार लहरी, कल काशी, कल काशी, उद्धव शतक, ये सारी की सारी रचनाएं किसकी हैं दोस्तों? ये मानी जाती है जगन्नाथ दास रत्नाकर की, ठीक है। ये सारी रचनाएं आपको पढ़ना है। अब आपको बताना मौर्य विजय किसकी रचना है। मौर्य विजय के रचनाकार कौन है? ये क्वेश्चन तो कई बार आया है। चयन करना है आपको मौर्य विजय किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की, सियाराम शरण गुप्त की, या फिर श्याम नारायण पांडे, या इनमें से कोई नहीं। मौर्य विजय के रचनाकार कौन है? प्रश्न क्रमांक तीस।
और यहाँ पर मौर्य विजय की बात हो रही है। मौर्य विजय किसकी रचना है? उत्तर चला जाता है सियाराम शरण गुप्त। सियाराम शरण गुप्त यानी कि आपका बी नंबर बिल्कुल सही है। मौर्य विजय के रचनाकार कौन है? सियाराम शरण गुप्त हैं। बी आपका बिल्कुल सही आंसर, ठीक है। मौर्य विजय के बारे में, मौर्य विजय सियाराम शरण गुप्त की कृति है और इनकी अन्य रचनाओं में पाथे पाथे इनकी रचना है, गोद और नारी, अंतिम आकांक्षा, गोपिका, बापू, अनाथ, आद्रा और विषाद, है ना। ये रचना इनकी मानी जाती है दोस्तों, किसकी? सियाराम शरण गुप्त की। और मौर्य विजय <clears throat> एक कई बार एग्ज़ाम में पूछी गई, ठीक है। तो आपका उत्तर बी की तरफ़ चला जाता है। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब की गई बताइए? प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना, प्रगतिशील लेखक संघ आपको पता है दोस्तों कि अगर लंदन की बात करते हैं तो लंदन में ये 1935 में स्थापित हुआ था, है ना। सज्जाद आदि ऐसे बहुत सारे विद्वान थे जिन्होंने दोस्तों इस प्रगतिशील यात्रा, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना में दोस्तों योगदान दिया था। लेकिन अगर बात करें भारत में, तो भारत में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई थी 1936 में और ये प्रथम अधिवेशन हुआ था दोस्तों कब? प्रथम अधिवेशन हुआ था लखनऊ में, है ना। अगर बात करें सन 1935 ईस्वी में ई एम फास्टर के सभापतित्व में पेरिस में प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन नामक अंतरराष्ट्रीय संस्था का प्रथम अधिवेशन हुआ। और दोस्तों, है ना, 1936 में सज्जाद जहीर और मुल्कराज आनंद के प्रयत्नों से भारत में भी इस संस्था की शाखा खुली, ये भी आपको याद रख लेना, ठीक है, इनको आपको याद रख लेना। और दोस्तों प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? लखनऊ में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे प्रेमचंद। कौन माने जाते हैं? प्रेमचंद, इसको याद रख लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है नागार्जुन किस वर्ग के कवि हैं? किस वर्ग के कवि हैं? छायावादी हैं, प्रगतिवादी हैं, प्रयोगवादी हैं या फिर द्विवेदी युगीन हैं? नागार्जुन किस वर्ग के कवि हैं? ये आंसर आपको चयन करना है। ये चयन करिए, छायावादी, प्रगतिवादी, है ना, द्विवेदी युगीन या फिर प्रयोगवादी। नागार्जुन किस वर्ग के कवि माने जाते हैं? प्रश्न क्रमांक 32 में, और 32 में नागार्जुन की बात हुई है तो नागार्जुन तो आपको पता ही है कि सर ये नागार्जुन जो है इनका वास्तविक नाम क्या था? वैद्यनाथ। क्या था? वैद्यनाथ। और ये प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं, ठीक है। तो उत्तर कहां चला जाता है? विकल्प नंबर वी की तरफ। वी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन यहां पर देखना है, हिंदी काव्य में प्रगतिवादी युग का आरंभ सन 1936 में हुआ और 36 से लेकर के 43 के बीच साम्यवादी विचारधारा से प्रभावित होकर काव्य रचना करने, काव्य रचना करने वाले कवि नागार्जुन, है ना? केदारनाथ अग्रवाल, रामविलास शर्मा, शिवमंगल सिंह सुमन, ठीक है, रांगेय राघव, त्रिलोचन शास्त्री प्रगतिवादी कवि हैं। नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? वैद्यनाथ। और नागार्जुन यात्री उपनाम से लिखते थे दोस्तों। काय में लिखते थे? मैथिली में। मैथिली में यात्री उपनाम से लिखते थे, ये भी आपको याद रख लेना। इनकी रचनाओं की जब भी बात होती है तो युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, प्यासी पथराई आंखें, भस्मांकुर, तालाब की मछलियां, है ना, खिचड़ी विप्लव देखा हमने, तुमने कहा था, और हजार हजार बाहों वाली पुरानी जूतियों का कोरस, ये सभी दोस्तों नागार्जुन की रचनाएं मानी जाती हैं, है ना। और ये यात्री नाम से कौन सी भाषा में लिखते थे? मैथिली में। ये क्वेश्चन भी कई बार आया है कि यात्री नाम से मैथिली में लिखते थे कौन? नागार्जुन। ठीक है, अब आपको बताना है रामधारी सिंह दिनकर की किस कृति को आधुनिक युग की गीता कहा गया है? आधुनिक युग की गीता कहा गया है, किसको कहा गया? रामधारी सिंह दिनकर की वो रचना कौन सी है दोस्तों, ये बताना है। रामधारी सिंह दिनकर की वो रचना कौन सी है जिसे आधुनिक युग की, आधुनिक युग की गीता कहा गया और वो रचना मानी जाती है कौन सी? कुरुक्षेत्र। कौन सी मानी जाती है? कुरुक्षेत्र। ये आधुनिक युग की इसे गीता कहा जाता है। रेणुका, हुंकार, उर्वशी और कुरुक्षेत्र, ये चारों ही रचनाएं किसकी हैं? ये दिनकर की हैं। रेणुका भी दिनकर की है, है ना, हुंकार भी दिनकर की है, उर्वशी भी दिनकर की है, कुरुक्षेत्र भी दिनकर की है, लेकिन आधुनिक युग की गीता कहा जाता है किसे? कुरुक्षेत्र को, है ना, कुरुक्षेत्र को। रामधारी सिंह दिनकर की कृति कुरुक्षेत्र को आधुनिक युग की गीता कहा गया। उर्वशी इनकी प्रसिद्ध कृति है। दिनकर की कुछ रचनाओं में रेणुका, हुंकार, नील कुसुम, उर्वशी, सीपी और शंख, रश्मि लोक, आत्मा की आंखें, हिमालय का संदेश, कलिंग विजय और बुद्ध देववादी इनकी रचनाएं मानी जाती हैं। किसकी? दिनकर जी की। अगला क्वेश्चन है आयुष जी, हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य है तो कौन सा है? हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य है श्याम नारायण पांडे, नवीन, सोहनलाल द्विवेदी या फिर इनमें से कोई नहीं। हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य कौन सा है? 34। और हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य अगर आपसे पूछा गया है तब आपका हल्दी घाटी वीर रस प्रधान प्रबंध काव्य जो माना जाता है वो माना जाता है श्याम नारायण पांडे, है ना। श्याम नारायण पांडे यानी कि ये नंबर आपको बोले श्याम को हल्दी श्याम को क्या लग रही है? हल्दी हल्दी लग रही है। तो हल्दी से हल्दी घाटी और श्याम से श्याम नारायण पांडे, है ना? तो उत्तर कहाँ चला जाता है? विकल्प नंबर एक की तरफ़। ये नंबर अपना सही हो जाता है। हल्दी घाटी श्याम नारायण पांडे की कृति है। यह वीर रस प्रधान काव्य है और इनकी अन्य महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं। जय हनुमान, है ना? तुमुल, रिमझिम, हल्दी घाटी तथा जौहर, ये मानी जाती है श्याम नारायण पांडे की रचनाएँ। हल्दी घाटी तो याद रख लेना, ये तो पूछी जाती है। रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ दोस्तों? कौन सी कृति पे इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? दिनकर जी को उर्वशी के लिए, कुरुक्षेत्र के लिए, सामधैनी के लिए या फिर हुंकार के लिए? करिए चयन। प्रश्न क्रमांक है अपना रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ इन्हें मिला था, बताइए। चयन करिए सभी लोग, फटाफट से उत्तर बताते जाएँ। जो भी साथी ने अभी तक दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो प्लीज ऐप डाउनलोड कर लें और अपने अध्ययन को निरंतर बहुत अच्छा बना सकते हैं। ठीक है, अब आपको रामधारी सिंह दिनकर को बताना है कि किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्हें मिला था। ज्ञानपीठ पुरस्कार किन्हें मिला था, किस रचना के लिए मिला था, तो आपको वैसे भी पता है कि उर्वशी के लिए इन्हें मिला था 1972 में। उर्वशी के लिए इन्हें मिला था 1972 में, जो कि लगभग सभी लोगों को पता है। ठीक है, सभी को पता है, वेरी गुड। तो ये नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी नामक उर्वशी नामक गीति नाट्य पर सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, बहुत बढ़िया। और रामधारी सिंह दिनकर की रचनाओं की अगर जब भी बात होती है तो रचनाओं में कौन सी आती है दोस्तों? रचनाओं में रामधारी सिंह दिनकर की कुरुक्षेत्र, रेणुका, हुंकार, सामधेनी, है ना, रश्मि रथी, नील कुसुम, हारे को हरिनाम, ये रचनाएं इनकी आती हैं। ठीक है, अब युगधारा के रचयिता आपको बताना है, युगधारा के रचयिता कौन है? युगधारा के रचयिता जल्दी से चयन करिए, युगधारा के रचयिता कौन माने जाते हैं? सुमित्रानंदन पंत जी, महादेवी वर्मा, केदारनाथ अग्रवाल या फिर नागार्जुन। युगधारा के रचयिता कौन है बताइए। युगधारा, और अभी अपन ने पढ़ा भी है, क्या पढ़ा है कि सर युगधारा के जो रचयिता हैं वो रचयिता है कौन? नागार्जुन। इनका वास्तविक नाम क्या था? बोले सर वैद्यनाथ, है ना। ये मैथिली में किस नाम से लिखते थे? तो मैथिली में लिखते थे ये यात्री नाम से। ठीक है, ये भी सभी को पता है। तो उत्तर चला जाता है सी की तरफ। सी नंबर आपका बिल्कुल सही है। युगधारा, इनकी रचनाओं में युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, है ना, प्यासी पथराई आंखें, भस्मांकुर, ठीक है, तालाब, की मछलियाँ, तुमने कहा था खिचड़ी विप्लव देखा हमने, नागार्जुन की रचना, हज़ार हज़ार बाहों वाली रचना भी इन्हीं की है, पुरानी जूतियों का कोरस नागार्जुन की प्रमुख काव्य कृतियाँ मानी जाती हैं दोस्तों, है ना। ये भस्मांकुर इनका एक क्या माना जाता है, खंड काव्य माना जाता है, खंड काव्य, ठीक है। इसको भी अपन को याद रख लेना, भस्मांकुर इनका खंड काव्य है दोस्तों, किसका, दिनकर ए, अपने नागार्जुन जी का। अब यहाँ पर काव्य संग्रहों के साथ सुमेलित करना है, तो ये सुमेलित करना है आपको, कूट भी नीचे दिया है, कूट में से चयन करिए और सुमेलित करिए कि फूल नहीं रंग बोलते के रचनाकार कौन है, बुनी हुई रस्सी के रचनाकार कौन है, या फिर युगधारा के रचनाकार कौन है। जल्दी से बताइए सभी लोग, बुनी हुई रस्सी के रचनाकार कौन है, कमेंट में लिखिए। बुनी हुई रस्सी के रचनाकार कौन माने जाते हैं, कमेंट में आपको लिखना है। बुनी हुई रस्सी और नागार्जुन की कौन सी कृति है, केदारनाथ अग्रवाल की कौन सी है, भवानी प्रसाद मिश्र की कौन सी कृति है। हाँ, माली भी इनका उपनाम है दिनेश जी, बिल्कुल सही है ना। तो यहाँ पर आपका उत्तर चला जाएगा दोस्तों क्या, सी की तरफ, ठीक है, ठीक है, सी तरफ आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि दोस्तों नरेंद्र शर्मा का अपन ने देखा प्रवासी के गीत ये है, है ना। नागार्जुन की अपन ने युगधारा पढ़ी है, केदारनाथ अग्रवाल की फूल नहीं रंग बोलते हैं, भवानी प्रसाद मिश्र की बुनी हुई रस्सी, है ना। तो इस प्रकार से अपना ये हो जाएगा। यहाँ पर देख लो सीधे सीधे, बोले सर है ना, नरेंद्र शर्मा प्रवासी के गीत, नरेंद्र शर्मा की रचना प्रवासी के गीत है, नागार्जुन की रचना युगधारा है, केदारनाथ अग्रवाल फूल नहीं रंग बोलते हैं, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र बुनी हुई रस्सी और कुंवर नारायण आत्मजयी, आत्मजयी, ठीक है। बालकृष्ण शर्मा नवीन का सर्वप्रथम प्रकाशित काव्य संग्रह है तो कौन सा है? बालकृष्ण शर्मा नवीन का हमें बताना है, क्वासी, उर्मिला, रश्मि रेखा या फिर कुमकुम। यानी कि आपका 38 का आंसर बालकृष्ण शर्मा नवीन का सर्वप्रथम प्रकाशित जो काव्य संग्रह है वो आपको बताना है, वो कौन सा है। सर्वप्रथम, सर्वप्रथम प्रकाशित बताना है और अपन ने पढ़ा भी है, कौन सा है सर्वप्रथम, क्वासी। अड़तीस का आंसर बताना है आपको और यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कुमकुम, है ना। बालकृष्ण शर्मा नवीन का सर्वप्रथम प्रकाशित जो काव्य संग्रह है वो काव्य संग्रह है कुमकुम, यानी आपका उत्तर डी नंबर कुमकुम सही होगा। बालकृष्ण शर्मा नवीन का प्रथम प्रकाशित जो कविता संग्रह है दोस्तों वो कुमकुम है, है ना। इसके अतिरिक्त नवीन के अन्य काव्य ग्रंथ उर्मिला, आपलक, रश्मि रेखा और क्वासी ये माने जाती, ठीक है। कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? रामधारी सिंह दिनकर की कौन सी रचना नहीं है बताइए जल्दी से, कौन सी रचना नहीं है दिनकर जी की?
चयन करेंगे सभी लोग, दिनकर जी की कौन सी रचना नहीं मानी जाती? तो यहाँ पर रामधारी सिंह दिनकर की जब बात होती है तो इनकी रचना नहीं है अध्यात्म चिंतन। अध्यात्म चिंतन दिल्ली है इनकी रचना, रेणुका भी है, नीम के पत्ते भी है है ना? तो कौन सी नहीं है? अध्यात्म चिंतन नहीं है, यानी कि आपका ए नंबर दिनकर की रचना नहीं है है ना? और हुंकार की बात करें तो हुंकार है, रसवंती भी है, कुरुक्षेत्र है, सामधेनी है, नील कुसुम है, दिल्ली है, ठीक है? ये सारी रचनाएँ मानी जाती हैं दोस्तों। द्वंद्व गीत, रश्मि रथी, उर्वशी, परशुराम की प्रतीक्षा, है ना? हरे को हरिनाम, धूप और धुआँ, है ना? ये सारी रचनाएँ मानी जाती है। आत्मा की आँखें, नीम के पत्ते, नीम के पत्ते भी पूछी जाती है, ठीक है? नीम के पत्ते के रचनाकार कौन है? एक हथौड़े वाला घर में और हुआ किसकी पंक्ति है? एक हथौड़े हथौड़े वाला घर में और हुआ, ये पंक्ति किसकी है? ये पंक्ति बताना है। ये पंक्ति एक हथौड़ा एक हथौड़ा वाला घर में और हुआ, ये किसकी पंक्ति है? उत्तर चला जाता है केदारनाथ अग्रवाल की। किसकी पंक्ति है? केदारनाथ अग्रवाल की। और ए नंबर केदारनाथ अग्रवाल आपका बिल्कुल सही हो जाता है। केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिवादी, प्रगतिवाद के प्रमुख कवि हैं, है ना? एक हथौड़ा वाला घर में और हुआ, आज नदी बिल्कुल उदास थी, है ना? इन पंक्तियों तथा इनकी काव्य कृतियाँ इस प्रकार हैं दोस्तों। नींद के बादल, युग की गंगा, केदारनाथ अग्रवाल, फूल नहीं रंग बोलते हैं केदारनाथ अग्रवाल। ये रचनाएँ अपन को याद करना है, ठीक है? ये रचनाएँ हमेशा पूछी जाती हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, अगले प्रश्न को देखते हैं। इनमें से कौन सा कवि, इनमें से कौन सा कवि प्रगतिवादी नहीं है? ये क्वेश्चन तो कई बार पूछे जाते हैं और प्रगतिवादी जो कवि हैं उनको आपको याद करना है। कौन सा प्रगतिवादी कवि नहीं है बताइए? केदारनाथ अग्रवाल नहीं है, भवानी प्रसाद मिश्र, त्रिलोचन या फिर शिवमंगल सिंह सुमन। प्रगतिवादी जो कवि हैं वो कौन नहीं है, ये प्रश्न आपको बताना है। कौन सा कवि प्रगतिवादी नहीं है? और इसका सही उत्तर होगा आपका कि जो प्रगतिवादी नहीं है वो कौन नहीं है? कौन नहीं है? भवानी प्रसाद मिश्र, है ना? यानी कि आपका जो बी नंबर है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। भवानी प्रसाद मिश्र आपका सही हो जाएगा दोस्तों। हरि भवानी शकुन करे, शेर नरे रघु धर्म करे, तो भवानी प्रसाद प्रयोगवादी कवि माने जाते हैं, है ना। तो केदारनाथ अग्रवाल, वासुदेव सिंह, त्रिलोचन, शिवमंगल सिंह सुमन, ये प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं, जबकि भवानी प्रसाद मिश्र ये प्रयोगवादी कवि हैं, है ना। और ये दूसरे तार सप्तक से जुड़े हुए थे। कौन?
भवानी प्रसाद मिश्र, है ना। अब यहाँ पर बढ़ते हैं, कृतियों तथा कृतिकारों को सुमेलित करना है। ईश्वर की अध्यक्षता में, ईश्वर की अध्यक्षता में और कबूतर, है ना, आ कबूतर कबूतर, आत्महत्या के विरुद्ध और जलसा, जलसाघर, ये रचनाएँ कौन सी हैं, ये रचनाएँ किसकी हैं, ये आपको सुमेलित करना है। तो करिए सुमेलित। ईश्वर की अध्यक्षता ये रचना किसकी है, या फिर अब आ कबूतर कबूतर, या फिर आत्महत्या के विरुद्ध, या जलसागर। और यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर होगा कि ईश्वर की अध्यक्षता में लीलाधर जगूड़ी, है ना। आ कबूतर कबूतर के रचनाकार उदय प्रकाश, आत्महत्या के रघुवीर सहाय, जलसाघर के रचनाकार श्रीकांत और सतरंगे पंखों वाली ये नागार्जुन। अब आपसे अगर पूछा जाए कि ईश्वर की अध्यक्षता में की रचनाकार कौन है, लीलाधर जगूड़ी हैं। आ कबूतर कबूतर के रचनाकार कौन है, उदय प्रकाश हैं। आत्महत्या के विरुद्ध के रचनाकार कौन है, रघुवीर सहाय, है ना। जलसाघर के रचनाकार कौन है, तो श्रीकांत हैं। सतरंगे पंखे वाली की रचना किसने की, तो वो की नागार्जुन ने। ये रचनाएँ आपको याद करना है, ये हमेशा पूछी जाएँगी। हालाबाद के प्रवर्तक कौन है, ये क्वेश्चन तो अभी पूछा गया था पंजाब मास्टर गाइडर में। हालाबाद के प्रवर्तक कौन है बताइए, कौन माने जाते हैं दोस्तों? मासलवाद और हालाबाद, मासलवाद और हालाबाद ये दो चले थे। अब मासलवाद तो आपको पता है रामेश्वर शुक्ल अंचल हैं, लेकिन हालाबाद आपसे पूछा गया तो हालाबाद के प्रवर्तक कौन है? नरेंद्र शर्मा, रामेश्वर शुक्ल अंचल, जगदीश गुप्त या फिर हरिवंश राय बच्चन। हालाबाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, ये उत्तर आपको चयन करना है। सभी लोग चयन करेंगे उत्तर को, हालाबाद के प्रवर्तक। और आपने बताया है कि सर हालाबाद के प्रवर्तक अगर आपने पूछा है तो आप हरिवंश राय बच्चन को लगा दीजिए। हरिवंश राय बच्चन ये हालाबाद के प्रवर्तक हैं। अब इनके बारे में इनकी जो रचनाएँ पूछी जाती हैं दोस्तों हरिवंश राय बच्चन की, मधुबाला, मधुशाला, रसकलश, ये पूछी जाती हैं, है ना। और दोस्तों ये हालाबाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, है ना। इन्हें छई रोमांस का कवि भी कहा जाता है या प्रेम और मस्ती का काव्य भी इन्हें कहा जाता है इनके काव्य को, ठीक है। इनको भी याद रख लेना, ठीक है। और दोस्तों ये जो हालाबाद के प्रवर्तक हैं वो कौन है, तो वो हैं हरिवंश राय बच्चन। मासलवाद के प्रवर्तक कौन है, तो मासलवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। मासलवाद के, मासलवाद के प्रवर्तक रामेश्वर शुक्ल अंचल। हालाबाद के प्रवर्तक दोस्तों कौन माने जाते हैं, हालाबाद के माने जाते हैं अपने हरिवंश राय बच्चन, है ना। दिनकर की रचनाओं का सही अनुक्रम रेखांकित कीजिए। ओंकार, रेणुका, रसवंती, उर्वशी, इनका क्रम आपको बताना है। और दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जिन भी साथियों ने अभी तक ऐप डाउनलोड नहीं किया, सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप अगर आप डाउनलोड नहीं कर पाए हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लें, ठीक है। ऐप को आप डाउनलोड कर लेते हैं दोस्तों तो आपको वहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स लॉन्च किया गया, जिसकी फीस दोस्तों है ना 50% से ज्यादा ऑफ में दोस्तों ये मात्र 30 तारीख तक आपको ग्यारह सौ रुपये में टीजीटी, पीजीटी या फिर दोस्तों आप जूनियर टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इनको याद करना है। इनको दोस्तों आप एडमिशन इसमें ले सकते हैं, है ना, हिंदी साहित्य के। और हुंकार, रेणुका, रसवंती और उर्वशी, ये जो रचना है ये इनकी क्रमबद्ध हो जाएंगी, यानी कि उत्तर चला जाता है आपका हुंकार, है ना, हुंकार, रेणुका, रसवंती और उर्वशी, यानी कि आपका जो ये नंबर है वो बिल्कुल सही है, ठीक है, ये नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब थोड़ा सा यहां पर देख लेते हैं, इनका विस्तृत अध्ययन देख लेते हैं यहां पर, है ना, ठीक है, इसको थोड़ा सा अपन देखते हैं, है ना। वैसे ये, ये जो बी नंबर है दोस्तों, ये बी नंबर सही होगा इसका, बी नंबर रेणुका, रसवंती, उर्वशी और ओंकार, ठीक है, बी नंबर, इसको देख लो थोड़ा सा, ये बी नंबर सही है, हाँ ऑप्शन गलत है, रेणुका ओंकार ये आता है, ऑप्शन गलत है उसका, रेणुका, ओंकार, रसवंती, द्वंद्व गीत, कुरुक्षेत्र, सामधेनी, रश्मि रथी, नील कुसुम, दिल्ली, उर्वशी, ठीक है, इनको देख लो, वो तो ठीक है, ठीक है, गलत है वो ऑप्शन गलत है, रेणुका, ओंकार, रसवंती, ठीक है, द्वंद्व गीत, कुरुक्षेत्र, सामधेनी, रश्मि रथी, है ना, नील कुसुम, दिल्ली, उर्वशी, परशुराम की प्रतीक्षा, आत्मा की आंखें, हारे के हरिनाम, है ना, धूप और धुआं, नीम के पत्ते और इतिहास के आंसू, ये रचनाएं आपको याद रख लेना, ठीक है, ये हमेशा पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन यहां पर देखो, अगला क्वेश्चन है रचनाकारों के सामने रचनाओं को हमें सुमेलित करना है। सतरंगनी, है ना, और बताना है सतरंगनी, सतरंगे पंखों वाली, अड़िमा या फिर रितंबरा, बताइए। सतरंगनी निराला, सतरंगे पंखों वाली, अड़िमा या फिर रितंबरा, ये रचनाएं किसकी हैं? तो ये रचनाएं आपसे पूछी जाएंगी दोस्तों। तो यहां पर अपन सीधे सीधे देखो, सतरंगिनी रचना तो किसकी है? हरिवंश राय बच्चन की। सतरंगे पंखों वाली रचना किसकी है? नागार्जुन की, ठीक है। अड़िमा के रचनाकार कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। रितंबरा रचना किसकी है? केदारनाथ अग्रवाल की। और हम बिस्पाई जन्म के बालकृष्ण शर्मा, ठीक है। सतरंगिनी आपसे पूछा जाएगा, बोले हरिवंश राय बच्चन सतरंगिनी, है ना, बोले हरि ने सतरंगी दुनिया बनाई है, बनाई कि नहीं बनाई? सतरंगी दुनिया किसने बनाई? आपने बनाई कि हरि ने बनाई? बोले सर हरि ने बनाई, तो हरिवंश राय बच्चन, ठीक है। सतरंगे पंखों वाली को कौन खा गया? बोले सतरंगे पंखों वाली को नांग खा गया, नांग खा गया तो नागार्जुन, ठीक है। अड़िमा किसकी है? अड़िमा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, निराला की है, इसको याद रखो। रितंबरा के रचनाकार कौन है? तो केदारनाथ मिश्र प्रभात, केदारनाथ मिश्र प्रभात हैं ये, केदारनाथ अग्रवाल नहीं है, ये केदारनाथ मिश्र प्रभात हैं, है ना। और हम बिस्पाई जन्म के ये बाल कृष्ण भट्ट, बोले हम तो विष भी डाल देते, बोले सर हम तो जन्म से बालों में विष डाल रहे हैं, बाल कृष्ण भट्ट बाल में डाल रहे विष, है ना, तो ये विष डाल रहे हैं बाल में, तो बालकृष्ण भट्ट हम विष पाई जन्म के, है ना। हरिजन गाथा किसकी रचना है? हरिजन गाथा के रचनाकार बताना है, धूमिल है, आलोक धनवा है, लीलाधर जगूड़ी या फिर नागार्जुन। हरिजन धनवा ये किसकी रचना मानी जाती है? प्रश्न क्रमांक 46 में, और 46 में आपको पता है हरिजन गाथा नागार्जुन। हरिजन गाथा के रचनाकार कौन है? तो हरिजन गाथा के रचनाकार नागार्जुन माने जाते, ठीक है। वैद्यनाथ इनका वास्तविक नाम, यात्री और दोस्तों माली, यात्री और माली भी इनका उपनाम था, माली, ठीक है। यात्रा और यात्री और माली इनका उपनाम था नागार्जुन का, है ना। और दोस्तों हरिजन गाथा के रचनाकार नागार्जुन। ईश्वर की अध्यक्षता में लीला, बोले ईश्वर की अध्यक्षता में लीला हुई थी, लीला पढ़ते ना अपन, कृष्ण लीला, बोले लीला, तो ईश्वर की अध्यक्षता में लीला जगूड़ी। दुनिया रोज बनती है आलोक धनवा, है ना। मोची राम, मोची राम सुदामा पांडे धूमिल, मोची राम सुदामा पांडे धूमिल, ठीक है। अब इनमें से बताइए कौन सा नाम सही है? पहला तार सप्तक, तार सप्तक, दूसरा तार सप्तक, तीसरा तार सप्तक, कौन सा नाम सही है? सही नाम आपको चयन करना है, तो कौन सा नाम सही होता है इसमें से बताइए, कौन सा नाम सही होगा? तार सप्तक अपन पढ़ते हैं और है ना, तो इसमें आपका सही हो जाएगा दोस्तों ये तार सप्तक, तार सप्तक इसमें सही है, है ना। बाकी दूसरा, तीसरा सप्तक, चौथा सप्तक ये भी सही है, दूसरा तार सप्तक, तीसरा तार सप्तक, लेकिन इसमें दोस्तों ये जो गलत है, पहला तार सप्तक गलत है, ठीक है। यहां पर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता कौन सा सही नहीं है, सही नहीं है तो पहला तार सप्तक सही नहीं है, बाकी दूसरा तो तार सप्तक है ही, तीसरा है, चौथा है, है ना।
तो तार सप्तक दोस्तों, ये तार सप्तक सही हो जाएगा सी नंबर। दूसरा तार सप्तक इक्यावन, तीसरा सप्तक उनसठ, चौथा सप्तक उन्यासी। इन सभी तार सप्तकों का संपादन सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने किया था। ठीक है, तो अज्ञेय के बारे में आपको पता ही है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय ये तार सप्तक इन्होंने याद रखे थे। ठीक है, अब यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर पढ़ते हैं ए, ए नंबर पढ़ते हैं। यहाँ पर ये प्रभात फेरी के रचनाकार कौन है, सीधा सीधा इनको देख लेते हैं, इनको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। मधुलिका की, मधुलिका के रचनाकार कौन है, तो रामेश्वर शुक्ल अंचल हैं। प्रभात फेरी किसकी रचना है, नरेंद्र शर्मा की है प्रभात फेरी। प्रणभंग के रचनाकार कौन है, रामधारी सिंह दिनकर, है ना। काठमांडू की पहली सांझ शिवमंगल सिंह सुमन। मौर्य विजय के रचनाकार कौन है, सिया राम शरण गुप्त। अब आपसे पूछा जाएगा मधुलिका के रचनाकार कौन है, आप क्या बताओगे, रामेश्वर शुक्ल अंचल है। प्रभात फेरी ये किसकी रचना है, नरेंद्र शर्मा की। प्रणभंग रामधारी सिंह दिनकर, है ना। काठमांडू की पहली सांझ शिवमंगल सिंह सुमन। मौर्य विजय के रचनाकार कौन है, तो सिया राम शरण गुप्त। ठीक है, अगला क्वेश्चन इस प्रकार से आपको बताना है कि रचना किस किस की है। मौर्य विजय की रचनाकार कौन है, राखी की चुनौती किसकी रचना है, ठीक है। और दोस्तों राष्ट्रीय तरंग ये किसकी है, या फिर विप्लव, है ना, या फिर सतरंगे पंखों वाली, ये रचनाएं किसकी हैं। इन रचनाओं को आपको बताना है तो ये रचनाएं किसकी मानी जाती हैं। तो इन रचनाओं को भी अपन फिर से सीधा सीधा देखेंगे। ये रचनाएं यहाँ से पढ़ना है अपन को कि सियाराम शरण गुप्त की तो मौर्य विजय, है ना, बालकृष्ण शर्मा की विप्लव गायन, विप्लव गायन के रचनाकार कौन है, बालकृष्ण शर्मा नवीन, ठीक है। राखी की चुनौती ये किसकी रचना है, सुभद्रा कुमारी चौहान, राखी की चुनौती। राष्ट्रीय तरंग के रचनाकार कौन है, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही। और सतरंगे पंखों वाली ये रचना किसकी है, तो ये रचना है दोस्तों नागार्जुन की, ठीक है। तो मौर्य विजय सियाराम शरण गुप्त, विप्लव गायन बालकृष्ण शर्मा नवीन, राखी की चुनौती सुभद्रा कुमारी चौहान, राष्ट्रीय तरंग गया प्रसाद शुक्ल स्नेही और सतरंगे पंखों वाली को कौन खा गया, बोले सर नाग। तो नागार्जुन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नौ बजे, रोज नौ बजे क्लास होती है दोस्तों, आपकी चालीस मिनट की क्लास होती है। अब यहां पर आपको चयन करना है, यहां पर आपको बताना है कि रचना ना तो दर्शन है और ना किसी ज्ञानी के प्रौढ़ मस्तिष्क का चमत्कार, यह तो अंततः एक साधारण मनुष्य का शंकाकुल हृदय ही है जो मस्तिष्क के हृदय पर चढ़कर बोल रहा है। रामधारी सिंह दिनकर द्वारा, रामधारी सिंह दिनकर द्वारा कहा गया यह कथन, कहा गया यह कथन उनके किस काव्य के संबंध में है, ये आपको बताना है।
ये आपको बताना है पुष्पा जी। पचास का आंसर आपको बताना है। सभी लोग बताइए, रचना ना तो दर्शन है और ना किसी ज्ञानी के प्रौढ़ मस्तिष्क का चमत्कार। यह तो अंततः एक साधारण मनुष्य का शंकाकुल हृदय ही है जो मस्तिष्क के स्तर पर चढ़कर बोल रहा है। रामधारी सिंह दिनकर द्वारा कहा गया यह कथन उनके किस काव्य के संबंध में है? तो किस काव्य के संबंध में है दोस्तों? ये जो है ये कुरुक्षेत्र के संबंध में है। ठीक है, कुरुक्षेत्र, रश्मि रथी, उर्वशी और दोस्तों परशुराम की प्रतीक्षा। ठीक है, ये रचना इनकी मानी जाती है। रचना ना तो दर्शन है ना किसी ज्ञानी के प्रौढ़ मस्तिष्क का चमत्कार। यह तो अंततः एक साधारण मनुष्य का शंकाकुल क्या है? हृदय है, शंकाकुल हृदय है। ये दोस्तों कुरुक्षेत्र से संबंधित है, रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। रामधारी सिंह दिनकर की रचनाओं में रेणुका 1935, सबसे पहले रेणुका आती है, ओंकार आती है फिर उन्नीस सौ उनतालीस में, रसवंती, द्वंद्व गीत, कुरुक्षेत्र, सामधेनी, रश्मि रति, नील कुसुम, दिल्ली, है ना, उर्वशी, परशुराम की प्रतीक्षा, आत्मा की आंखें, हरि को हरिनाम, है ना, धूप और धुआं, नीम के पत्ते, इतिहास के आंसू इत्यादि ये रचनाएं। अब आपको क्रमबद्ध यहां पर बताना है, क्रमबद्ध चयन करना है साथियों। जन्म काल के आधार पर निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम बताइए। जन्म काल के आधार पर निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या हो जाएगा? जन्म काल के आधार पर सबसे पहले कौन से कवि आते हैं अनुराग जी? नागार्जुन, त्रिलोचन, नागार्जुन या फिर भवानी प्रसाद मिश्र। तो यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर है कि सर नागार्जुन तो आते ही हैं, लेकिन इसमें नागार्जुन में भवानी प्रसाद मिश्र, त्रिलोचन और नरेश मेहता ये आते हैं। ठीक है, तो इनके जन्म काल को देखो, नागार्जुन 1911 है ना, नागार्जुन, ठीक है, भवानी प्रसाद मिश्र 1913, ठीक है, त्रिलोचन 17, नरेश मेहता 21। तो ये आपको आनी चाहिए, ये आपको दोस्तों क्रमबद्ध आनी चाहिए। नागार्जुन 11 है ना, भवानी प्रसाद मिश्र में 13, 13 है ना, त्रिलोचन में 17 और दोस्तों नरेश मेहता का 21, 21 इनको याद रखोगे है ना, 21। दिनकर की किस कृति का कथानक कर्ण है? बढ़िया प्रश्न है, बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों, अच्छा प्रश्न आपसे पूछा गया। प्रश्न क्या है कि दिनकर की किस कृति का कथानक कर्ण है? कर्ण बताना है किस कृति का कथानक है कर्ण। कुरुक्षेत्र का है, परशुराम की प्रतीक्षा का है या फिर उर्वशी का है?
सभी लोग लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो को दोस्तों। 52 का आंसर दिनकर की किस कृति का कथानक कर्ण है, ये ये प्रश्न आपसे पूछा गया और 52 में आपने लगा दिया कि सर इनकी रचनाएँ तो ये सारी हैं, कुरुक्षेत्र भी इनकी रचना है, परशुराम की प्रतीक्षा भी है, उर्वशी भी है, रश्मि रथी भी है, लेकिन जो कर्ण है वो दोस्तों कथानक कर्ण है वो रश्मि रथी का है, यानी कि आपका जो बी नंबर है वो बिल्कुल है। रश्मि रथी रामधारी सिंह दिनकर का खंडकाव्य है जिसका कथानक कर्ण है। अन्य रचनाएँ भी राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना प्रगतिवादी कवि रामधारी सिंह दिनकर की हैं, है ना। इनको अपन को याद रख लेना। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना लंदन में किसके प्रयत्न से हुई थी, बताइए किसके प्रयत्न से हुई थी लंदन में? लंदन में ये चयन आपको करना है। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना दोस्तों लंदन में किसके प्रयासों से हुई थी, ये आपको बताना है। प्रश्न क्रमांक 53, 53 का आंसर आपको चयन करना है। और प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना लंदन में किसके प्रयत्न से हुई थी, तो वो प्रयत्न है दोस्तों अपना सी नंबर, मुल्कराज आनंद व सज्जीद सज्जाद जहीर, है ना। मुल्कराज आनंद व सज्जाद जहीर के प्रयासों से हुई थी, यानी कि सी नंबर। कब हुई थी दोस्तों? 1935 में, 1935 में, ठीक है। फिर भारत में कब हुई थी? 1936 में, है ना। लखनऊ में इसका पहला क्या हुआ था? अधिवेशन हुआ था। पहले अध्यक्ष कौन थे इसके? तो इसके पहले अध्यक्ष थे कौन? प्रेमचंद। ये सभी को पता होगा, ठीक है, ये सभी को पता है, बहुत बढ़िया। तो अब यहाँ पर अपन देखते हैं दोस्तों इसके बारे में कि 1935 में लगभग फ्रांस की राजधानी पेरिस में एम फास्टर्स के नेतृत्व में प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन की स्थापना हुई थी। इसी तर्ज पर भारत के मुल्कराज आनंद एवं सज्जाद जहीर ने दोस्तों क्या किया था? सज्जाद जहीर, है ना, भारत के डॉक्टर मुल्कराज आनंद एवं सज्जाद जहीर ने ब्रिटिश राजधानी लंदन में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना की थी। प्रगतिवादी काव्य सृष्टि है, प्रगतिवादी काव्य सृष्टि आपको बताना है कैसी है? दार्शनिक है, वर्ग चेतना प्रधान है, व्यक्तिक यथार्थ या फिर यथास्थितिवादी है। प्रगतिवादी काव्य सृष्टि कैसी मानी जाती है? कमेंट में आपको लिखना है, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। 10 बजे Examपार यूट्यूब चैनल में दोस्तों एक क्लास आती है आपके लिए हिंदी साहित्य की, वो भी आप अटेंड कर सकते हो। सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप अभी तक डाउनलोड अगर नहीं किया है तो आज ही सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड कर लें, है ना। और प्रगतिवादी काव्य सृष्टि है तो वो कौन सी है? वर्ग चेतना प्रधान, यानी कि आपका जो बी नंबर वर्ग चेतना प्रधान है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर आपका सही हो जाएगा। और दोस्तों एक तारीख से यानी कि एक अप्रैल से लॉन्च होने वाला है टीजीटी पीजीटी का मॉडल पेपर। मॉडल पेपर यानी कि जिसमें 125 प्रश्न होंगे, 125 में व्याकरण के भी प्रश्न होंगे, हिंदी साहित्य के भी प्रश्न होंगे, संस्कृत के भी प्रश्न होंगे। तो कुल मिला के 125 पच्चीस प्रश्नों का जो मॉडल पेपर टीजीटी पीजीटी में आता है, वो लॉन्च होने वाला है एक अप्रैल से, ठीक है, एक अप्रैल से लॉन्च होगा। तो जिन भी साथियों को लेना है, शुरुआत में विशेष छूटें भी रहेंगी, जैसी भी रहें, है ना। इनमें से कौन सी रचना केदारनाथ अग्रवाल की नहीं है, तो आपको पता है। बोले सर केदारनाथ अग्रवाल की बात करोगे तो युग की गंगा इनकी रचना है, है ना। नींद के बादल भी इनकी रचना है, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है, याद रख लेना है, ठीक है। और आग का झरना और युगधारा का युगधारा, ये दोस्तों किसकी है? ये केदारनाथ अग्रवाल की रचना नहीं है, ये तो किसकी है? ये तो रचना नागार्जुन की है। किसकी है? नागार्जुन की। इसको याद रख लेना। युगधारा की आज का जो अपना पहला प्रश्न है, यहां पर आपको बताना है, यहां तक अपन ने पढ़ लिया था। अगला क्वेश्चन है आपका, फूल नहीं रंग बोलते हैं, फूल नहीं रंग बोलते हैं कि रचनाकार कौन माने जाते हैं? इसका उत्तर आपको बताना है। केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, त्रिलोचन या फिर नरेश मेहता। अपन ने दोस्तों प्रगतिवाद के बारे में पढ़ा था कि सर प्रगतिवाद का जो उदय होता है वो होता है 1936 में। प्रगतिवाद के प्रवर्तक कौन है? सुमित्रानंदन पंत। छायावाद के अंत की घोषणा किस रचना से मानी जाती है? तो वो रचना है कौन सी? युगांत। किसकी रचना है युगांत? तो युगांत के रचनाकार अपन ने पढ़ा था कि युगांत के जो रचनाकार हैं वो रचनाकार हैं दोस्तों कौन से? सुमित्रा नंदन पंत। ये भी अपन ने एक बार पढ़ लिया, ठीक है। अब दोस्तों आपको बताना है कि फूल नहीं रंग बोलते हैं, ये रचना किसकी है? तो आप लोगों को बिल्कुल पता है। बोले सर केदारनाथ गए हो आप, केदारनाथ धाम गए हैं ना बहुत सारे, केदारनाथ में फूल नहीं रंग बोलते हैं, बोले सर वहां के, है ना, फूल नहीं रंग बोलते कहां पर? केदारनाथ में। तो आपका ए नंबर केदारनाथ अग्रवाल बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। फिर बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। यहां पर आते हैं फूल नहीं रंग बोलते, है ना, युग की गंगा, युग की गंगा, नींद के बादल, नींद के बादल, आग का आईना, अपूर्वा, समय समय पर, है ना, इत्यादि दोस्तों केदारनाथ अग्रवाल की रचनाएं मानी जाती हैं। और केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिवादी काव्यधारा से संबंधित हैं, यानी कि ये प्रगतिवाद के कवि माने जाते हैं। कौन दोस्तों? अग्रवाल, केदारनाथ अग्रवाल, ठीक है। बात करें दोस्तों नागार्जुन की, तो नागार्जुन की रचनाओं में युगधारा, सतरंगे पंखों वाली, प्यासी पथराई आंखें, भस्मांकुर, तुमने कहा था, ये सभी रचनाएं किसकी हैं? नागार्जुन की मानी जाती हैं, ठीक है। बात करें दोस्तों मिट्टी की बारात, तो मिट्टी की बारात दो लोगों ने रचना की दोस्तों इस नाम से, है ना, आपको पता है मिट्टी की बारात कभी आपसे पूछा जाए कि मिट्टी के बारात के रचनाकार कौन है तो दोस्तों दो दो कवि कौन कौन से हैं? एक कवि है त्रिलोचन, दूसरे कवि हैं शिव मंगल सिंह सुमन। तो मिट्टी की बारात दो कवियों की रचनाएँ हैं जिनको आपको याद रख लेना है, ठीक है। अब दोस्तों निशा निमंत्रण की रचनाकार आपको बताना है। निशा निमंत्रण की रचनाकार कौन है? कई बार एक क्वेश्चन आता है, इस क्वेश्चन के लिए हमें तैयार रहना है, बात करना है निशा निमंत्रण की, है ना। तो जब निशा होती है दोस्तों तो हम क्या करते हैं, क्या करते हैं? बोले हम हरि का भजन करते हैं। निशा के समय हरि का भजन करते हैं, तो ये निशा निमंत्रण के रचनाकार कौन हो जाएँगे? हरिवंश राय बच्चन होंगे या फिर वीरेंद्र मिश्र होंगे, है ना। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल सही है। बोले सर जैसे ही निशा होती है हम हरि को निमंत्रण देते हैं, हरि की आरती करते हैं, है ना, हरि यानी कि भगवान की। तो ये हरिवंश राय बच्चन यानी आपका उत्तर विकल्प नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। प्रणय मूलक व्यक्तिक काव्यधारा के अंतर्गत प्रेम और मस्ती की कविताएँ लिखने वाले हरिवंश राय बच्चन। निशा निमंत्रण इनकी एक रचना है, मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, मिलन यामिनी, एकांत संगीत, प्रणय पत्रिका, सतरंगनी, है ना। ये सारी रचनाएँ दोस्तों इनकी मानी जाती हैं। और आपको पता है एक क्वेश्चन और इनसे पूछा जाता है कि हालावाद के प्रवर्तक कौन है। हालावाद के प्रवर्तक आपसे पूछा जाता है, हालावाद के प्रवर्तक कौन है। फिर पूछा जाता है मासलवाद के प्रवर्तक कौन है, है ना। तो आपको याद रख लेना हालावाद के प्रवर्तक हरिवंश राय बच्चन, मासल मासलवाद के प्रवर्तक रामेश्वर शुक्ल अंचल, है ना। ये चीज भी याद रख लेना। और दोस्तों जो हरिवंश राय बच्चन हैं इनकी आत्मकथा क्या भूलूं क्या याद करूं, है ना, ये आपने पढ़ी होगी, चार भागों में प्रकाशित है और कई बार ये पूछी गई है, है ना। तो हिंदी साहित्य में मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति जिस काव्यधारा में देखने को मिलती है उस धारा को क्या कहा जाता है, आपको बताना है। प्रगतिवादी, प्रयोगवादी, जनवाद या फिर आकविता। अगर आपने अभी तक self study classes app download नहीं किया है तो देर ना करें दोस्तों, अभी self study classes app download करें। और मार्क्सवाद की जब भी बात होती है तो हम बात करते हैं प्रगतिवाद की, है ना। प्रगतिवाद दोस्तों आपको पता है कि मार्क्सवाद यानी कि दोस्तों समाजवाद, साम्यवाद से प्रभावित माना जाता है, ये आपको याद रख लेना। हम पढ़ते हैं कि राजनीति में जो मार्क्सवाद है, है ना, या साम्यवाद है, वही दोस्तों साहित्य में क्या है, प्रगतिवाद है। प्रगतिवाद के प्रवर्तक पंत को माना जाता है। प्रगतिवाद दोस्तों आपको पता है कि इसमें यथार्थता का चित्रण मिलता है। इस प्रगतिवादी जो रचनाएँ होती हैं उन्होंने दोस्तों यथार्थ का वर्णन किया है, उन्होंने कल्पना के आधार पर रचनाएँ नहीं की, है ना। हिंदी साहित्य में मार्क्सवादी चेतना की अभिव्यक्ति प्रगतिवादी काव्यधारा के रूप में देखने को मिलती है।
और प्रगतिवादी काव्य की मूल चेतना कार्ल मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद से दोस्तों अनुप्राणित है। और मार्क्स की भौतिकवादी विचारधारा का प्रभाव हिंदी के उन साहित्यकारों पर पड़ा जो सामाजिक यथार्थ तथा शोषण के विरुद्ध विचारों को साहित्य में अभिव्यक्त करने के क्या थे, पक्षपाती थे, है ना। ये भी आपको याद रखना है दोस्तों इसके बारे में। और अगला क्वेश्चन यहां पर पता बताना है कि मधुशाला का प्रकाशन वर्ष क्या है। आपको पता है दोस्तों 1936 में भारत के लखनऊ में, कहां पर? लखनऊ में एक दोस्तों लेखक संघ की स्थापना हुई थी। तो वो लेखक संघ की स्थापना हुई थी दोस्तों कब? 1936 में। इसकी प्रथम अध्यक्षता की थी किसने? प्रेमचंद ने। ये भी आपको याद रख लेना। और मधुशाला का प्रकाशन वर्ष आपको बताना। सबसे पहले तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि मधुशाला के दोस्तों रचनाकार कौन है, है ना। तो मधुशाला के जो रचनाकार माने जाते हैं, मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण, है ना, ये सभी जो रचनाकार इनके माने जाते हैं नितिका जी, वो कौन माने जाते हैं? वो माने जाते हैं हरिवंश राय बच्चन। ठीक है, हरिवंश राय बच्चन को हालावाद का प्रवर्तक माना जाता है, ये भी आपको याद रख लेना, है ना। हरिवंश राय बच्चन दोस्तों इनके बारे में आपको याद रख लेना, हरिवंश राय बच्चन के बारे में। और इनकी मधुशाला रचना 1935 की है। 1935 यानी कि आपका उत्तर हो जाता है विकल्प नंबर एक। और जब 1935 की बात आती है तो आपको याद रख लेना कि सर 1935 में 1935 में एक महाकाव्य लिखा गया था। कौन सा महाकाव्य लिखा गया था? वो लिखा गया था कौन सा? कामायनी। कौन सा लिखा गया था? कामायनी। ये भी आपको याद रख लेना, ठीक है। मधुशाला का प्रकाशन वर्ष 1935 है। 1936 में मधुबाला, सैंतीस में मधुकलश ये प्रकाशित हुई थी दोस्तों, इनको याद रख लेना। और आपको पता है कि अपन बोलते ना कि बैर कराते मंदिर मस्जिद और मेल कराती मधुशाला, है ना। ये दोस्तों वही मधुशाला जो है, ये रचना है मधुशाला, मधुकलश और मधुबाला, इनको याद रख लेना। ये रचनाएं किसकी हैं ये आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में हमेशा पूछी जाती हैं। नागार्जुन किस काव्यधारा के कवि हैं? प्रश्न क्रमांक आपसे पूछा जाता है 62। नागार्जुन के बारे में आपको बताना है कि नागार्जुन किस काव्यधारा के कवि माने जाते हैं। ये प्रगतिवादी कवि हैं, ये प्रयोगवादी कवि हैं, ये कविता के संबंधित हैं, ये समकालीन कवि हैं। नागार्जुन किस काव्यधारा के कवि माने जाते हैं ये आपको लिखना है, प्रगतिवाद के या फिर प्रयोगवाद के। और आपका बिल्कुल सही आंसर, एकदम जो राइट आंसर हो जाता है उसको अपन को बताना है।
और आंसर हो जाता है आपका, बोले सर नागार्जुन की अगर बात करते हो तो नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है दोस्तों कि नागार्जुन का वास्तविक नाम था क्या? वैद्यनाथ, है ना। नागार्जुन मैथिली में किस नाम से लिखते थे? तो नागार्जुन मैथिली में लिखते थे यात्री नाम से, है ना। और इनका वास्तविक नाम था वैद्यनाथ। और दोस्तों नागार्जुन प्रगतिवादी कवि थे, है ना। ये भी आपको याद रख लेना। कहीं आओ रानी हम ढाएँगे पालकी, और यही हुई है राय जवाहरलाल की, है ना। नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, रांगे राघव, शिव मंगल सिंह सुमन, त्रिलोचन, भारत भूषण अग्रवाल, सोम ठाकुर, नीरज बलबीर सिंह, है ना, आदि प्रगतिवादी कवि माने जाते हैं दोस्तों। इनको अपन को याद रख लेना। इनका वास्तविक नाम था वैद्यनाथ मिश्र, मैथिली में यात्री नाम से लिखते थे, है ना। और इनकी रचनाएं, कविताएं बादल को घिरते देखा, पाषाणी, रविंद्र के प्रति, सिंदूर तिलकित भाल, ये रचनाएं मानी जाती हैं दोस्तों, है ना। इनकी रचनाएं हैं, इनको भी अपन को याद रख लेना। नागार्जुन के बारे में सतरंगे पंखों वाली, युगधारा, तालाब की मछलियां, रतिनाथ की चाची, नई पौध, नई पौध बाबा बटेश्वर नाथ, ये नई पौध रचना पूछी गई है। नई पौध के रचनाकार कौन है? तो बोले सर नागार्जुन। नई पौध के रचनाकार कौन है? नागार्जुन। बाबा बटेश्वर नाथ ये किसकी रचना है? तो ये नागार्जुन की मानी जाती है। अगला क्वेश्चन है, शोषक वर्ग के प्रति घृणा का भाव किस युग की कविता की मुख्य प्रवृत्ति रही है? शोषक वर्ग के प्रति घृणा के भाव, ये आपको बताना है दोस्तों, किस वर्ग, किस युग की कविता की प्रमुख प्रवृत्ति रही है। प्रश्न क्रमांक है अपना 63 और अपन ने बताया है, क्या बताया दोस्तों कि शोषक वर्ग के प्रति घृणा का भाव यथार्थ, यथार्थता में दोस्तों जिन्होंने रचनाएं की हैं वो कवि कौन थे? बोले सर वो प्रगतिवादी कवि थे। प्रगतिवाद किससे प्रभावित था? तो प्रगतिवाद मार्क्सवाद से प्रभावित था। शोषक वर्ग के प्रति घृणा भाव प्रगतिवाद, प्रगतिवाद युग की मुख्य प्रवृत्ति रही, मुख्य विशेषता रही, ये भी आपको याद रख लेना है। और प्रगतिवाद का सैद्धांतिक आधार मार्क्स का द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है। राजनीति के क्षेत्र में जो समाजवाद है या साम्यवाद है, साहित्य के क्षेत्र में वही क्या है? प्रगतिवाद है। ये भी आपको याद रख लेना कि दोस्तों राजनीति के क्षेत्र में जो समाजवाद है, साम्यवाद है, साहित्य के क्षेत्र में वही प्रगतिवाद है, है ना। अगला क्वेश्चन है कि आग और राग का कवि किससे कहा जाता है? ऐसे कौन से साथी हैं जिन्होंने अभी तक दोस्तों self study classes app download नहीं किया? ऐप डाउनलोड कर लें सभी लोग। और आग और राग का कवि आपको बताना है कि दिनकर हैं, निराला हैं, पंत हैं या फिर प्रसाद हैं। आग और राग का कवि, बोले सर आग की बात करते हो तो सूरज आग उगलता है दिन में, सूरज आग उगलता है दिन में, और सबसे ज़्यादा अगर किसी से राग है तो बोले सर सूरज से ही है है ना? सूरज से है, बोले सूरज ना निकले तो कोई काम नहीं होगा, है ना? और दोस्तों ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रह पाएँगे। और आग और राग का कभी कहा जाता है किसे? दिनकर को। दिनकर को कहा जाता है। दिनकर की रचनाओं की अगर बात की जाए रामधारी सिंह दिनकर की, तो रेणुका इनकी रचना है। हुंकार आपसे पूछा जाएगा, हुंकार के रचनाकार कौन है, है ना? रसवंती किसकी रचना है? सामधैनी और कुरुक्षेत्र किसकी रचना है? परशुराम की प्रतीक्षा लंबी कविता किसकी है दोस्तों, ये रचना किसकी है? रश्मि रति उर्वशी के रचनाकार कौन है? हारे को हरिनाम, है ना, ये रचना किसकी है? तो आपको बताना है कि सर ये रचना है किसकी? दिनकर जी की। दिनकर जी की मानी जाती है। निराला की प्रमुख रचनाओं की बात करें तो अनामिका, अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता और नए पत्ते, ये रचनाएँ आपको याद रख लेना है, ठीक है। जयशंकर प्रसाद की रचनाओं की बात करें तो उर्वशी, दोस्तों यहां कंफ्यूज नहीं होना, मैं आपको कई बार बताता हूं कि उर्वशी एक रचना जयशंकर प्रसाद की भी है और उर्वशी एक रचना दिनकर की भी है। इनकी दोस्तों 1909 की रचना मानी जाती है जयशंकर प्रसाद की, जबकि उर्वशी रचना एक दिनकर की है 1961 की, ठीक है। तो ये उर्वशी रचनाओं को अपन याद करेंगे। वन मिलन के रचनाकार जयशंकर प्रसाद हैं, कानन कुसुम के रचनाकार जयशंकर प्रसाद हैं, प्रेम पथक भी जयशंकर प्रसाद की है, चित्राधार और कामायनी भी रचना जयशंकर प्रसाद की मानी जाती है। चित्राधार भी याद रख लेना दोस्तों, चित्राधार जयशंकर प्रसाद, है ना। सुमित्रानंदन पंत की रचनाओं में उच्छ्वास की बात आती है दोस्तों, तो उच्छ्वास के रचनाकार कौन है? उच्छ्वास के रचनाकार हैं सुमित्रानंदन पंत और शोकोच्छ्वास के रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। शोकोच्छ्वास जयशंकर प्रसाद, उच्छ्वास सुमित्रानंदन पंत, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूली, कला और बूढ़ा चांद, लोकायतन इनका महाकाव्य, चिदम्बरा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला पंत जी की रचनाओं के लिए। तो ये सुमित्रानंदन पंत जी की रचनाएं जो आपको याद रख लेना। ये रचना इनकी स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूली, अरविंद दर्शन से प्रभावित हैं, है ना। कला और बूढ़ा चांद के लिए 1960 में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, ठीक है। लोकायतन इनका महाकाव्य है, गांधी जी के जीवन पर आधारित है पंत जी का। चिदम्बरा के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में दोस्तों इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। इन सारी चीजों को आपको याद रखना है। कुरुक्षेत्र का मुख्य प्रतिपाद्य क्या है? कुरुक्षेत्र किसकी रचना, सबसे पहले तो ये बताना है आपको। तो कुरुक्षेत्र के रचनाकार माने जाते हैं दोस्तों कौन? दिनकर जी। और इनका मुख्य प्रतिपाद्य क्या है इसके बारे में अपन चर्चा करेंगे यहां पर। और भी विकल्प आपको यहां पर दिए गए और आपका राइट आंसर है कि जब तक संसार में सद्भावना, शांति, समता और न्याय की प्रतिष्ठा नहीं होती तब तक युद्ध अनिवार्य है, तब तक युद्ध अनिवार्य है। राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना के कवि रामधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचना कौन सी है? कुरुक्षेत्र।
एक प्रबंध काव्य है जिसका मुख्य मुख्य प्रतिपाद्य है दोस्तों कि जब तक संसार में संसार में सद्भावना, शांति, समता और न्याय की प्रतिष्ठा नहीं होती, युद्ध अनिवार्य है है ना? कुरुक्षेत्र में अगला क्वेश्चन, रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार कुरुक्षेत्र में किसका अवलंबन लेकर उन्होंने महत्वपूर्ण प्रश्न को कृति में उपस्थित किया है? आंसर बताना है आपको, सभी लोग बताएँगे। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिन भी साथियों ने अभी तक लाइक नहीं किया है वो प्लीज़ एक बार लाइक कर देंगे, है ना? और साथियों रामधारी सिंह दिनकर के बारे में आपको बताना है कि किसका अवलंबन लेकर के दोस्तों इन्होंने इन्होंने बताइए। प्रश्न क्रमांक है आपका 66 और 66 में आपका बिल्कुल सही आंसर आपको बताना है कि महत्वपूर्ण प्रश्न को कृति में उपस्थित किया है तो वो दोस्तों भीष्म और युधिष्ठिर, भीष्म और युधिष्ठिर, ये आपको याद रख लेना है, ठीक है। फिर दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। रामधारी सिंह दिनकर ने अपने काव्य कुरुक्षेत्र में भीष्म और युधिष्ठिर का आलंबन यानी कि विषय लेकर उन्होंने महत्वपूर्ण प्रश्न को कृति में उपस्थित किया है। इसको याद रख लेना है। किसने लिखी ये पंक्तियाँ, ये पंक्तियाँ आपको बताना है दोस्तों। ये पंक्तियों के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है कि ये पंक्तियाँ हैं अपनी, इस पंक्तियों के रचनाकार कि कुरुक्षेत्र ना तो दर्शन है ना किसी जानी के प्राण, है ना, मस्तिष्क का चमत्कार है ज्ञानी के, है ना। यह तो अंततः एक साधारण मनुष्य का शंकाकुल हृदय ही है जो मस्तिष्क के स्तर पर चढ़कर बोल रहा है। जल्दी से इसके बारे में आपको बताना है कि ये जो पंक्तियाँ हैं, ये जो पंक्तियाँ हैं वो पंक्तियाँ किसकी हैं, बताइए। ये पंक्तियाँ बताना, ये पंक्तियाँ किसकी हैं, इसका राइट आंसर आपको चयन करना है। इस पंक्ति के रचनाकार कौन है, तो यहाँ पर आपका जो सबसे अच्छा और सही आंसर हो जाएगा, सटीक आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, है ना। डी नंबर आपका सही हो जाएगा। कुरुक्षेत्र के संदर्भ में रामधारी सिंह दिनकर का कथन है कि कुरुक्षेत्र ना तो दर्शन है, ना किसी ज्ञानी के प्रौढ़ मस्तिष्क का चमत्कार है, यह तो अंततः एक साधारण मनुष्य का शंकाकुल हृदय ही है जो मस्तिष्क के स्तर पर चढ़कर बोल रहा है। और ये कथन किसका है आपसे पूछा गया तो आपने बता दिया कि सर ये तो दिनकर जी का है। किसका है? दिनकर जी का। सभी लोग लाइक ज़रूर कर दें एक बार साथियों, है ना। आत्मा का संग्राम आत्मा से, देह का संग्राम देह से जीता जाता है। रामधारी सिंह दिनकर का यह कथन किस कृति के संदर्भ में कहा गया है, बताइए। आत्मा का संग्राम आत्मा से, देह का संग्राम देह से, रामधारी सिंह दिनकर का यह कथन किस कृति के संदर्भ में कहा गया? प्रश्न क्रमांक 68 का आंसर सभी लोगों को बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर बताना है। 68 का आंसर आपको बताना है। आत्मा का संग्राम आत्मा से और देह का संग्राम देह से। फ्री मटेरियल भी ऐप पर बहुत सारा है, फ्री मटेरियल भी है ऐप पर, और दोस्तों पेड क्लास का पेड जो कोर्स है वो भी ऐप पर है, है ना। तो जिनको फ्री पढ़ना वो फ्री भी पढ़ सकते हैं। आत्मा का संग्राम आत्मा से और देह का संग्राम देह से, यानी कि यहां पर आपका कुरुक्षेत्र बिल्कुल सही है। सी नंबर आपका सही हो जाएगा। आत्मा का संग्राम आत्मा से और देह का संग्राम देह से जीजा जाता है। यह कथन रामधारी सिंह दिनकर ने अपनी रचना कुरुक्षेत्र में कही है। कुरुक्षेत्र में भीष्म और युधिष्ठिर के माध्यम से धर्म रक्षा हेतु युद्ध की आवश्यकता सिद्ध की गई है, इसको आपको याद रख लेना। अब यहां पर आते हैं दोस्तों, प्रगतिवादी काव्य किस विचारधारा से प्रेरित है? प्रगतिवादी काव्य आपको बताना है कि किस विचारधारा से प्रेरित है। क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, कई एग्जामों में पूछा गया है, इसलिए सभी को तैयार रहना है। प्रगतिवादी काव्य के बारे में आपको बताना है, है ना, ये किससे प्रेरित माना जाता है, बताइए। प्रगतिवादी काव्य किस विचारधारा से प्रभावित है? कमेंट में जल्दी से आपको लिखना है। चार विकल्प हैं आपके सामने, आदर्शवाद, मार्क्सवाद, अस्तित्ववाद और गांधीवाद, है ना। तो प्रगतिवाद काव्य किस विचारधारा से प्रेरित माना जाता है, ये उत्तर आपको चयन करना था और आपने उत्तर बिल्कुल आसानी से बता दिया कि मार्क्सवाद से प्रभावित माना जाता है, यानी कि आपका उत्तर बी नंबर बिल्कुल सही है। ठीक है, प्रगतिवादी काव्यधारा मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित है और इस विचारधारा के प्रमुख कवि नागार्जुन, त्रिलोचन, है ना, शास्त्री केदारनाथ अग्रवाल आदि माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तुत पंक्तियां किस कृति से ली गई हैं? अगला यहां पर पंक्ति आपको दी है कि इस व्यक्तिक भोगवाद से फूटी विष की धारा तड़प रहा है जिसमें पढ़कर मानव समाज यह सारा। ये बताना है कि दोस्तों ये पंक्ति किसकी है? सरोज स्मृति, राम की शक्ति पूजा, कामायनी या फिर कुरुक्षेत्र। ये पंक्तियां कहां से ली गई हैं? सेवेंटी का आंसर आपको चयन करना है, सेवेंटी का आंसर आपको बताना है और सत्तर में आपका उत्तर हो जाएगा इस व्यक्तिक भोगवाद से फूटी विष की धारा तड़प रहा है जिसमें पढ़कर मानव समाज यह सारा। उत्तर चला जाता है कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र यानी कि आपका डी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। कुरुक्षेत्र आपका राइट आंसर है दोस्तों। ये पंक्तियां ली गई हैं कुरुक्षेत्र से, है ना। दिनकर कृत कुरुक्षेत्र से दोस्तों ये पंक्तियां ली गई हैं। राम की शक्ति पूजा निराला की दोस्तों लंबी कविता है, इसको याद करना। कामायनी के रचनाकार जयशंकर प्रसाद है। सबको मुक्त प्रकाश चाहिए सबको मुक्त समीरण, बाधा रहित विकास मुक्त, है ना, आशंकाओं से जीवन। ये पंक्तियाँ किससे ली गई हैं? ये पंक्तियाँ आपको बताना है कि सबको मुक्त प्रकाश चाहिए, सबको मुक्त समीरण, बाधा रहित विकास, ये पंक्तियाँ कहाँ से ली गई हैं? तो यहाँ पर आपको बताना था और ये सबको मुक्त प्रकाश चाहिए, ये जो पंक्तियाँ हैं, ये पंक्तियाँ ली गई हैं दोस्तों कहाँ से? कुरुक्षेत्र से। कुरुक्षेत्र यानी कि आपका उत्तर चला जाता है विकल्प नंबर सी की तरफ। सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। सबको मुक्त प्रकाश चाहिए, ये दोस्तों दिनकर की पंक्ति है और ये ली गई है काय से? कुरुक्षेत्र से। अगला क्वेश्चन आपको चयन करना है कि कुरुक्षेत्र के प्रथम सर्ग का प्रारंभ किस पंक्ति से होता है? किस पंक्ति से होता है? 72 का आंसर बताना है। देश की इज्जत बचाने के लिए ईस जाने देश का लज्जा विषय या वह कौन रोता है वहां तत्व है कि कोई केवल आवरण। इसके बारे में कुरुक्षेत्र के प्रथम सर्ग का प्रारंभ किस पंक्ति से माना जाता है, इसका उत्तर आपको चयन करना है। 72 का आंसर आपको चयन करना है। और यहाँ पर ये दोस्तों प्रथम सर्ग का प्रारंभ कुरुक्षेत्र का माना जाता है कि दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार आया है, कुरुक्षेत्र का प्रथम सर्ग का प्रारंभ किस पंक्ति से होता है, तब यहाँ पर आपका उत्तर चला जाता है वह कौन रोता है वहां, वह कौन रोता है वहां, इस पंक्ति से होता है, यानी कि आपका उत्तर हो जाता है विकल्प नंबर सी। सी जिन्होंने बताया उनका आंसर बिल्कुल सही। रामधारी सिंह दिनकर कृत कुरुक्षेत्र ये प्रबंध काव्य है। वह कौन रोता है वहां पंक्ति के पंक्ति से होता है दोस्तों इसका प्रारंभ, जबकि अन्य तीनों पंक्तियाँ संगत हैं। प्रगतिवाद का दार्शनिक आधार क्या है? दार्शनिक आधार बताना है, साम्यवाद है, अस्तित्ववाद है, प्रयोगवाद है या फिर पूंजीवाद है। साम्यवाद प्रयोग प्रगतिवाद का दार्शनिक आधार आपको बताना है। दार्शनिक आधार क्या है? प्रगतिवाद का दार्शनिक आधार आपको चयन करना है, यानी कि आपको उत्तर 73 का उत्तर बताना है। ये क्वेश्चन भी कई बार आया है कि प्रगतिवाद का दार्शनिक आधार क्या है, और बहुत सारे लोगों ने उत्तर बता भी दिया है कि सर अगर प्रगतिवाद के दार्शनिक आधार की बात करोगे तो राजनीति के क्षेत्र में जो साम्यवाद है, है ना, साहित्य के क्षेत्र में वही क्या है, प्रगतिवाद, यानी कि उत्तर आपका एक ही तरफ चला जाता है। ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, अब यहां पर क्वेश्चन आता है प्रगतिवाद का दार्शनिक आधार है साम्यवाद, जो मार्क्सवाद की देन है। इस संबंध में कहा गया कि राजनीति के क्षेत्र में जो मार्क्सवाद है तो दोस्तों साहित्य के क्षेत्र में वही क्या है, साहित्य के क्षेत्र में वही प्रगतिवाद है, है ना। किस कवि को मार्क्सवादी चेतना का कवि माना जाता है? किस कवि को माना जाता है मार्क्सवादी चेतना का कवि? धर्मवीर भारती को। अज्ञेय हरिवंश राय बच्चन को या फिर केदारनाथ अग्रवाल को। किस कवि को मार्क्सवादी चेतना का कवि माना जाता है? मार्क्सवादी चेतना का कवि, ये चार विकल्प हैं। इतना तो हमारे अंदर कॉमन सेंस है कि सर यहाँ पर प्रगतिवादी कवियों की अगर बात करें तो प्रगतिवादी कवि दिख रहे हैं कौन? केदारनाथ अग्रवाल। फूल नहीं रंग बोलते हैं, इनकी रचना है, बहुत ही श्रेष्ठ रचना। और किस कवि को मार्क्सवादी चेतना का कवि माना जाता है? तो वो माना जाता है दोस्तों केदारनाथ सिंह अग्रवाल, नहीं सिंह, है ना। केदारनाथ अग्रवाल की रचना है कौन सी? फूल नहीं रंग बोलते हैं, लेकिन ये केदारनाथ सिंह है, यानी कि यहाँ पर डी नंबर आपका सही होगा। केदारनाथ सिंह और केदारनाथ अग्रवाल में दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना, है ना। केदारनाथ सिंह को मार्क्सवादी चेतना का कवि कहा जाता है। इन्हें 2013 में ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया दोस्तों, और 19 मार्च 2018 को इनका निधन हो गया था। किसका? केदारनाथ सिंह का, 2018 को, है ना। और ये दोस्तों केदारनाथ सिंह याद रख लेना, ये प्रगतिवादी चेतना के कवि माने जाते हैं, है ना। किसका संबंध रामधारी सिंह दिनकर से है? रामधारी सिंह दिनकर से बताना है किसका संबंध है, बताइए किसका संबंध है। कामाध्यात्म की समस्या, पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध युगीन संदर्भ, या फिर युद्ध दर्शन या सुधारवाद। तो बताना है किसका संबंध दिनकर से है। दिनकर बताना है कैन का कवि वो केदारनाथ अग्रवाल को, कैन का कवि, ठीक है। तो यहाँ पर आपका दोस्तों पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्भ, यानी कि आपका बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बी नंबर यानी कि आपका A number J, A B और सी, ठीक है। तो कामाध्यात्म की समस्या, पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध का युगीन संदर्भ और युद्ध दर्शन, यानी कि ये तीनों सही हो जाएँगे दोस्तों। दिनकर से संबंधित हैं, सुधारवाद दिनकर से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर अपन देख लेते हैं कि कामाध्यात्म की समस्या उर्वशी में, पौराणिक प्रसंग में भारत चीन युद्ध की, युद्ध का युगीन संदर्भ परशुराम की प्रतीक्षा में, युद्ध दर्शन कुरुक्षेत्र ओंकार और रश्मि रथी में, जबकि सुधारवाद का संबंध दिनकर से नहीं है, दिनकर से नहीं है। 76 का आंसर आपको बताना है कि किस कवि का संबंध प्रगतिवाद से नहीं है। प्रगतिवाद से नहीं है तो किसका संबंध नहीं है, ये आपको बताना है। किसका संबंध नहीं है प्रगतिवाद से? रामदरस मिश्र का है, त्रिलोचन का है, मुक्तिबोध या फिर दोस्तों नागार्जुन, किसका नहीं है पूछा गया। सभी लोग एक बार लाइक जरूर करेंगे, लाइक आपको जरूर करना है साथियों, ठीक है। आप एक बार लाइक करते हो, है ना, और एक क्लास आपके लिए दोस्तों कई बार आपको मिलने वाली है, ठीक है। और जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तों सब्सक्राइब किया है लेकिन बेल आइकन को नहीं दबाया तो वो बेल आइकन को दबा दें, जिससे नोटिफिकेशन आपके पास हमेशा के लिए पहुंचेगा, रोज पहुंचेगा, जिस जो भी क्लास होंगी उनका नोटिफिकेशन पहुंचेगा। ठीक है, तो अब किस कवि का संबंध प्रगतिवाद से नहीं है? तो बोले सर किस कवि का पूछा है तो रामदरस मिश्र का नहीं है, यानी कि ये नंबर त्रिलोचन का तो है, मुक्तिबोध है, नागार्जुन भी है। ठीक है, तो एक नंबर आपका सही हो जाता है। यहाँ पर रामदरस मिश्र का संबंध प्रगतिवाद, प्रगतिवाद से नहीं है, जबकि मुक्तिबोध, त्रिलोचन तथा नागार्जुन प्रगतिवाद के कवि माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, फूल नहीं रंग बोलते हैं किसका काव्य संग्रह है? बताइए, फूल नहीं रंग बोलते हैं ये बताना है, केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, त्रिलोचन शास्त्री या फिर रघुवीर सहाय। फूल नहीं रंग बोलते यानी कि 77 का आंसर हमें चयन करना है और आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है फूल नहीं रंग बोलते हैं, उत्तर चला जाता है केदारनाथ अग्रवाल। फूल नहीं रंग बोलते हैं, यानी कि आपका जो एक नंबर है, ए नंबर है, वो बिल्कुल सही है। फूल नहीं रंग बोलते हैं ये केदारनाथ अग्रवाल का प्रमुख काव्य संग्रह है, है ना। युग की गंगा और दोस्तों मार प्यार की थापें, आग का आईना, अकाल और उसके बाद नागार्जुन की एवं ताप के ताए हुए दिन त्रिलोचन शास्त्री की रचना है। इनको हमें याद रख लेना है, ठीक है। और रघुवीर सहाय आत्महत्या के विरुद्ध, आत्महत्या के विरुद्ध के रचनाकार कौन है? तो रघुवीर सहाय। आत्महत्या के विरुद्ध के रचनाकार कौन है? रघुवीर सहाय, ठीक है। इनको याद रख लेना। अगला क्वेश्चन यहां पर बताना है दोस्तों, युग की गंगा किसकी रचना है? युग की गंगा किसकी रचना है? चार विकल्प हैं हमारे सामने। युग की गंगा के रचनाकार आपको चयन करना है, इसके रचनाकार कौन है? केदारनाथ से हैं, केदारनाथ अग्रवाल, केदारनाथ मिश्र प्रभात या फिर रामेश्वर शुक्ल। बताइए युग की गंगा के रचनाकार कौन है? सभी लोग लाइक जरूर कर दें एक बार, लाइक सभी लोग किया करें दोस्तों। युग की गंगा किसकी रचना है ये आपको बताना है। और जिन भी साथियों ने अभी तक सेल्फ स्टडी क्लासेस का दोस्तों क्या नहीं किया है, है ना, हाँ अलग अलग कवि हैं, केदारनाथ अग्रवाल अलग हैं, केदारनाथ से अलग हैं, ठीक है। तो यहां पर याद रख लेना कि युग की गंगा किसकी रचना है। युग की गंगा दोस्तों इसके रचनाकार हैं केदारनाथ अग्रवाल, ठीक है। सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप जरूर डाउनलोड कर लो साथियों। केदारनाथ अग्रवाल यानी बी नंबर। युग की गंगा किसकी रचना है? केदारनाथ अग्रवाल की। युग की गंगा रचना के रचनाकार केदारनाथ अग्रवाल हैं, है ना। इसके अतिरिक्त फूल नहीं रंग बोलते हैं, आग का आईना ये पूछी गई रचना, आग का आईना के रचनाकार कौन है? तो आप क्या बताओगे? आग का आईना केदारनाथ अग्रवाल। गुल मेहंदी नींद के बादल, है ना, ये सभी मानी जाती हैं। नींद के बादल भी केदारनाथ में बोले सर नींद के बादल सो गए थे, है ना, और गुल मेहंदी भी इनकी रचना है केदारनाथ अग्रवाल जी की, और ये प्रगतिवादी श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं केदारनाथ अग्रवाल, ठीक है। इतनी चीजें तो सभी को पता है। और केदारनाथ अग्रवाल किस काव्यधारा के कवि हैं, ये आंसर आपको बताना है। सरल आंसर, प्रश्न भी सही है आपके लिए और उत्तर भी आपको बताना है, तब आपका बिल्कुल सही। केदारनाथ अग्रवाल किस काव्यधारा के कवि माने जाते हैं? उत्तर चला जाता है दोस्तों आपका कि सर केदारनाथ अग्रवाल की बात करते हो तो ये प्रगतिवादी चेतना, प्रगतिवादी काव्यधारा के ये कवि माने जाते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखो केदारनाथ अग्रवाल प्रगतिवादी या प्रगतिवाद के प्रमुख कवि हैं। प्रगतिवाद के अन्य प्रमुख कवि में त्रिलोचन, त्रिलोचन का याद रख लेना, नागार्जुन, ठीक है, और शिवमंगल सिंह सुमन, और दोस्तों ये शिवमंगल सिंह सुमन, नागार्जुन, त्रिलोचन, ये सभी माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन विशुद्ध राष्ट्रीय भावधारा का कवि नहीं है? विशुद्ध काव्य धारा बताना है तो सोहनलाल द्विवेदी, माखनलाल चतुर्वेदी, दिनकर या फिर नागार्जुन। प्रश्न क्रमांक टी, कौन विशुद्ध राष्ट्रीय काव्य धारा, राष्ट्रीय भावधारा का कवि नहीं है? कौन सा नहीं है? ये आंसर आपको चयन करना है। चार सेकंड है, सभी लोग बताएंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तों अपने मित्रों तक शेयर जरूर कर दिया करें। ये रोज क्लास होती है नौ बजे, और जिन भी साथियों को अभी दोस्तों एडमिशन लेना है तो अभी भी मौका है, आप एडमिशन ले सकते हो, है ना। और यहां पर आपका उत्तर सी नंबर, ये नागार्जुन साहब जो हैं दोस्तों ये प्रगतिवादी काव्यधारा के कवि हैं। ये राष्ट्रीय भावधारा, राष्ट्रीय विशुद्ध राष्ट्रीय भावधारा के कवि नहीं माने जाते, है ना। और राज नागार्जुन राष्ट्रीय भावधारा के कवि नहीं है, बल्कि प्रगतिवादी या मार्क्सवादी विचारधारा के साथ साथ राजनीतिक कवि भी माने जाते हैं, जबकि सोहनलाल द्विवेदी, माखनलाल चतुर्वेदी, दिनकर ये राष्ट्रीय काव्यधारा के कवि हैं। आज का आपका चैलेंज प्रश्न है, अज्ञेय ने।